Hello my dear students, I welcome you all on engineers wallah platform. और चलिए आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस लाइव सेशन को। होपफुली आप सभी लोग रेडी हो गए IC engine का one of the most interesting topic को कवर करने के लिए, जिसका नाम है combustion in SI and CI engine. ठीक है, तो यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं किस तरीके से स्पार्क इग्निशन और कंप्रेशन इग्निशन engine में कंबशन होता है। और इसी के साथ साथ मैं आपको ये भी बताने वाली हूँ what is knocking, knocking क्या होती है और किस तरीके से नॉकिंग को हम बेसिकली uh, कंट्रोल करते हैं, क्या क्या कॉजेज है नॉकिंग के, ये सारी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं। So are you guys ready? फटाफट मुझे बता दो, तैयार हो इस बेहतरीन टॉपिक को कवर करने के लिए? Tushar Mundal very good evening, Sintu Kumar very good evening. शुरू करें सेशन को, जल्दी से मुझे बताइए। तो तीन चार चीजें हैं जो कवर करेंगे, जैसे कि बताया आपको कंबशन, नॉकिंग, फिर CI engine में। अच्छा देखो, एसआई और CI engine का दोनों का जो प्रोसीजर है ना टोटली डिफरेंट है, दोनों अलग तरीके से वर्क करते हैं। जैसे कि आपको पता है कि SI engine में स्पार्क प्लग लगा होता है, CI engine में हम फ्यूल इंजेक्टर का इस्तेमाल करते हैं। तो दोनों का जो वर्किंग प्रिंसिपल है that is totally different. तो उसी के बेसिस पर हम चीज़ों को कवर करने वाले हैं। ठीक है, बिना किसी देरी के सेशन को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप ये देखिए, SI engine को शुरू करेंगे। ठीक है, जो कुछ भी लिखा है आप सब भूल जाओ, वो सब मैंने आपको बात के लिए दिया है, रिवीजन के लिए दिया है। जो मैं समझाऊंगी बस वही सत्य है और वही आपका क्या है मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होने वाला है। ठीक है, तो देखो जरा ध्यान से, यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर एक पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट बनाऊं आपके लिए, ठीक है, SI engine की बात चल रही है, मैं फिर से आपको यहाँ पर बता रही हूँ कि SI engine की बात चल रही है। तो पूरा प्रोसीजर क्या है, पहले प्रोसीजर समझने की कोशिश कर लेते हैं कि हमारे पास क्या होता है। एक पिस्टन होता है इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से एक पिस्टन लगा होगा और पिस्टन सिलेंडर के अंदर हम क्या करेंगे, एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर बनाएंगे। ठीक है ना, एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर बनाएंगे। ये एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर आएगा कहाँ से मैम? यहाँ से सक्शन वॉल्व ओपन हुआ होगा। सक्शन वॉल्व किससे कनेक्टेड था? इनलेट मैनिफोल्ड से कनेक्टेड था। यहाँ पर एग्जॉस्ट वॉल्व होगा, एग्जॉस्ट वॉल्व एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड के साथ कनेक्टेड होगा और इसके थ्रू क्या आने वाला है, फ्रेश चार्ज सिस्टम के अंदर आने वाला है। तो मान लेते हैं यहाँ पर कि हमारे पास SI engine है और एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर कार्बोरेटर की मदद से अंदर आ गया है। ठीक है, जिसका हमने क्या कर दिया, कंप्रेशन करा दिया। आपने देखा था पूरा प्रोसेस क्या था कि भाई पहले सक्शन करना है, जिस टाइम पे आप सक्शन करोगे तो मान लो ये व्हाइट वाले जितने भी मॉलिक्यूल्स आपको दिख रहे हैं या पार्टिकल्स आपको दिख रहे हैं, these are the particles of air. ठीक है, ये किसके पार्टिकल्स हैं, एयर के पार्टिकल्स हैं। और let us consider कि ये वाले जो पार्टिकल हैं ग्रीन वाले, ये किसके पार्टिकल्स हैं, these are the particles of, these are the particles of fuel.
ठीक है। तो एयर फ्यूल का मिक्सचर हमने क्या करा, पिस्टन सिलेंडर के अंदर कर लिया। अब आप मुझे बताइए क्या प्रोसेस होने वाला है, क्योंकि हमको क्या करना है, हमको डिस्कस करना है कंबशन। तो कंबशन को अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो आपने भी देखा है पीवी डायग्राम में कि मैम पहले तो हम सक्शन करा लेते हैं, सक्शन कराने के बाद मैम हम यहाँ पर कंप्रेशन कराते हैं, और कंप्रेशन कराने के बाद हमारा यहाँ पर क्या प्रोसेस शुरू होता है, क्या प्रोसेस शुरू होता है, टू से थ्री प्रोसेस, जिसे हम बोलते हैं हीट एडिशन। तो हीट एडिशन कैसे होता है, कंबशन से ही तो होता है। तो यहाँ पर बेटा जो बात हो रही है ना, यहाँ पर जो डिस्कशन हो रहा है वो इसका हो रहा है, इस कंबशन का डिस्कशन करने वाले, ठीक है। तो आपका काम क्या है, ये कंबशन आप SI engine में इनिशिएट कैसे करोगे, आपको लगाना पड़ेगा स्पार्क प्लग। तो आपने यहाँ पर क्या करा, एक स्पार्क प्लग लगा यहाँ पर लगा दिया, ठीक है ना, एक स्पार्क प्लग आपने यहाँ पर लगा दिया, और ये स्पार्क प्लग क्या करने वाला है, कंबशन को इनिशिएट करेगा, कंबशन को इनिशिएट करेगा ये स्पार्क प्लग। तो आपका काम समझ, आपको स्पार्क प्लग का बेसिकली काम समझ आया कि एक्चुअल में स्पार्क प्लग का काम क्या है। देखो जरा, स्पार्क प्लग को अगर आप देखोगे, it is a device used to start SI engine. SI engine को स्टार्ट करने के लिए, कंबशन को इनिशिएट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, स्पार्क प्लग का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये क्या देने वाला है, small energy is provided to the fuel to start the combustion with the help of the spark plug. थोड़ी सी एनर्जी प्रोवाइड कराएगा, किसके फॉर्म में, स्पार्क के फॉर्म में। आप देखोगे कि यहाँ पर इस तरीके से स्पार्क होगा और कंबशन आपका इनिशिएट हो जाएगा। तो आपको सबसे पहले ये समझना है कि कंबशन इनिशिएट कैसे होता है। क्या ऐसा होता है कि आपने स्पार्क दिया और पूरे कंबशन चैम्बर में कंबशन का प्रोसेस इनिशिएट हो गया? नहीं, it is not like that, ऐसा नहीं होता है। आपने कभी भी किसी भी सूखी घास की फील्ड को जलते हुए देखा है? बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है अगर आप कंबशन को समझना चाहते हो। मान लो कहीं पर कोई सूखी घास की एक ऐसे फील्ड थी, इसमें सब जगह सूखी घास निकली हुई है, सब जगह सूखी घास निकली हुई है, इस तरीके से आपने सोचा कि सारी घास को जलाना है, ठीक है ना, सारी घास को जलाना है। तो अगर आपको सारी घास को जलाना है तो आप क्या करोगे, यहाँ से माचिस लेके आओगे, आग लगा दोगे। क्या होने वाला है, क्या होने वाला है, सबसे पहले ये वाली घास जलेगी। आप दूर से देख रहे हो कि भाई यहाँ पर आग लगी हुई है, आप दूर से देख रहे हो भैया यहाँ पर आग लगी हुई है, ठीक है, समझ आ गई। अब जब यहाँ की घास जल जाएगी तो क्या होगा, यहाँ से जो हीट जनरेट हो रही है, यहाँ से जो एनर्जी जनरेट हो रही है, वो आगे यहाँ वाली घास जला देगी। यहाँ से जो एनर्जी निकली, जो हीट निकली, वो ये वाली घास जलेगी, तो यहाँ वाली घास जल चुकी होगी, ये कंबशन कंप्लीट हो चुका होगा। फिर आप थोड़ी देर बाद देखोगे आग यहाँ पर लगी है। जब ये वाली घास पूरी जल जाएगी तो इससे जो हीट निकलेगी, जो एनर्जी निकलेगी, वो आगे वाली घास को मिलेगी, और फिर कुछ देर बाद आप देखोगे कि आग यहाँ पर लगी है, यहाँ पर बुझ चुकी है।
इसी तरीके से आप क्या करने वाले हो, पूरा इस चीज को ऑब्जर्व करने वाले हो। सिमिलर पैटर्न में अगर आप किसी भी पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट को देखोगे, स्पेशली si engine, तो फ्यूल इसी तरीके से बर्न होता है। आपने कंबशन करा के फ्यूल का प्रेशर टेम्परेचर ऑलरेडी काफी हाई कर दिया है। अब होगा क्या, यहां से फ्यूल सबसे पहले कौन सा बर्न होगा, जो स्पार्क प्लग के सबसे पास में बैठा हुआ है, ठीक है। तो स्पार्क प्लग से क्या निकला, आपको हम पहले ही बता चुके हैं कि यहाँ पर 10 किलो वोल्ट से लेकर 20 किलो वोल्ट तक का आप स्पार्क डेवलप करते हो, और ये स्पार्क क्या करता है, आसपास के जो मॉलिक्यूल्स हैं उनको एनर्जी प्रोवाइड कर देता है। तो सबसे पहले क्या होगा, ये वाला फ्यूल पार्टिकल जलेगा, ये वाला जलेगा, ये वाला जलेगा, ये वाला जलेगा। तो जैसे ही ये ये वाला फ्यूल पार्टिकल जलेगा, जैसे ही ये फ्यूल पार्टिकल जलेंगे तो आपको यहां पर कंबशन का प्रोसेस नजर आने वाला। द लोकेशन, वो लोकेशन जहां पर आपको कंबशन का प्रोसेस नजर आ रहा है उसको हम बोलते हैं फ्लेम फ्रंट। बात समझ आई कि नहीं आई? फ्लेम फ्रंट, फ्लेम फ्रंट को पहले समझो क्या है। फ्लेम फ्रंट क्या था, जब आपने यहां पर घास में आग लगाई थी तो जहां पर आग लगी हुई थी वो जो एक लाइन आपको दिख रही थी कि भाई इतनी घास इस समय पर जल रही है, उसको क्या बोलेंगे, फ्लेम फ्रंट बोलेंगे। सिमिलरली जब आप यहां से स्पार्क प्लग की मदद से स्पार्क दोगे तो सबसे पहले कौन सा फ्यूल जलेगा, जो स्पार्क प्लग के पास बैठा होगा। और स्पार्क प्लग के पास बैठा हुआ फ्यूल जब जल रहा होगा तो आपको एक लाइन दिख रही होगी कि भैया यहां पर कंबशन चल रहा है। This is known as the flame front. फिर क्या होगा मैम, इनसे जो हीट निकलेगी, ये जो एनर्जी रिलीज करेंगे, ये एनर्जी किसको मिलने वाली है, इनके जस्ट नीचे वाले जो फ्यूल पार्टिकल होंगे। ये फ्यूल पार्टिकल हो गया, ये हो गया, ये हो गया, यहाँ पर ये हो गए, तो अब ये जलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो this is our second flame front, ये हमारी सेकेंड फ्लेम फ्रंट आ गई। अब क्या होगा मैम, ये और हीट जनरेट करेंगे, ये जल रहे हैं, इनसे और एनर्जी निकलेगी, वो किसको मिल जाएगी मैम, इनके जस्ट नीचे वाले फ्यूल पार्टिकल्स को मिल जाएगी, ठीक है ना, इनके जस्ट नीचे वाले फ्यूल पार्टिकल को एनर्जी मिल जाएगी, तो एक और फ्लेम फ्रंट आ गई। तो इस तरीके से क्या होता है, जैसे जैसे आपका बेटा फ्यूल जलता जाता है, जैसे जैसे आपका फ्यूल जलता जाता है, वैसे वैसे ये फ्लेम फ्रंट जो है नीचे की तरफ आती चली जाती है। शुरुआत कहाँ से होगी, स्पार्क प्लग से, पहुंचेगी कहाँ, पिस्टन की सतह तक। और जैसे ही यहाँ पर फ्लेम फ्रंट पहुंचेगी तो ये जो एनर्जी होगी पिस्टन को मिलेगी, और पिस्टन अब क्या करने वाला है, पिस्टन अब यहाँ से एक्सपेंशन प्रोसेस कर देगा, पावर स्ट्रोक आपको यहाँ पर दे देगा लाइक this, और 3 से 4 प्रोसेस आपको मिल जाता है, that is your power stroke expansion process. तो हमको सिर्फ 2 से 3 में रहना है। आपने क्लियरली देखा कि मैं मुझे एकदम साफ साफ यहाँ पर नजर आ रहा है कि किस तरीके से ये जो फ्लेम फ्रंट है ये नीचे की तरफ बढ़ रही है। क्या हम ऐसा कह सकते हैं कि फ्लेम फ्रंट ट्रैवल कर रही है?
क्या ऐसा बोल सकते हैं फ्लेम फ्रंट ट्रैवल कर रही है, या फिर ऐसा बोल सकते हैं कि जो फ्लेम फ्रंट है ये प्रोपेगेट कर रही है, आगे बढ़ती चली जा रही है, यहाँ पर प्रोपेगेशन चल रहा है, ऐसा बोल सकते हैं ना। तो एक और शब्द पिक्चर में आया फ्लेम फ्रंट ट्रैवलिंग, या फिर हम कह सकते हैं फ्लेम फ्रंट प्रोपेगेशन, ठीक है, फ्लेम फ्रंट ट्रैवलिंग या फिर आप कह सकते हो फ्लेम प्रोपेगेशन। ये क्या बताता है? The movement of the flame front और energy is known as flame propagation. जो फ्लेम फ्रंट है ना, उसकी जो ट्रैवलिंग है, उसका जो मूवमेंट है, उसको हम बोलेंगे फ्लेम प्रोपेगेशन। इस प्रकार से आपका यहाँ पर पूरा कंबशन कंप्लीट हो जाता है, पूरा कंबशन आपका इस प्रकार से कंप्लीट होता है। आप मुझे ये बताइए, क्या si engine में किस प्रकार से कंबशन होता है, आपको समझ आया? जल्दी से बताओ, जल्दी से मुझे बताइए। स्पार्क प्लग क्या है, फ्लेम फ्रंट क्या है, फ्लेम प्रोपेगेशन क्या है? क्या इतनी चीज आपको यहां पर समझ में आ गई? क्या इतनी चीज आपको अभी और डिटेल में और अंदर जाने वाले, ये तो मैंने ऊपर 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 से बताया है सारा, ठीक है, ये तो मैंने सारा ऊपर से बताया। अब देखो आपके रिवीजन के लिए यहाँ डायग्राम बना है, फ्यूल पार्टिकल है, एयर के पार्टिकल है, स्पार्क प्लग लगा है, पिस्टन टीडीसी पर है, आपको इस तरीके से बना के दे दिया है फर्दर रिवीजन के लिए। अब समझना मेरी बात, अगर मैं यहां पर कंबशन ना कराऊं, चलो कंबशन नहीं करा रहे हैं, हमने एक पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट लिया, अगर मुझे क्रैंक को रोटेट कराना है, क्योंकि क्रैंक रोटेट होगी तो पिस्टन रेसिप्रोकेटिंग मोशन करेगा, यही तो पढ़ाया है मैंने आपको पिछली दो क्लासेस में, यही तो पढ़ा है कि क्रैंक रोटेट होती है तो पिस्टन रेसिप्रोकेटिंग मोशन करता है। मुझे पिस्टन का रेसिप्रोकेटिंग मोशन कराना है मगर कंबशन नहीं कराना है, तो मोटर लगा देते हैं। जब आप जैसे ही यहां पर मोटर लगाओगे तो ये क्रैंक नीचे भागेगी, क्रैंक नीचे भागेगी तो पिस्टन नीचे भागेगा, फिर क्रैंक ऊपर भागेगी तो पिस्टन भी ऊपर भागेगा। तो आपको यहां पर क्लियरली समझ आ रहा होगा कि मैम अगर हम यहां पर crank angle versus theta diagram बनाए, बहुत ध्यान से सुनना मेरी बात, एक, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यहां पर करने जा रहे हैं जिसको हम बोलते हैं P theta diagram. P theta का मतलब क्या होता है? हॉरिजॉन्टल पर क्रैंक एंगल होगा, हॉरिजॉन्टल पर क्या होने वाला है बेटा? क्रैंक एंगल होने वाला है। और वर्टिकल पर क्या होने वाला है? प्रेशर होने वाला है, वर्टिकल एक्सिस पर प्रेशर होने वाला है। अगर हम कोई भी कंबशन नहीं करा रहे हैं, मान लो पिस्टन का जो टीडीसी है वो हमने मान लिया कि 180 डिग्री, मतलब पिस्टन जब बीडीसी पर है तो कहीं जीरो डिग्री से शुरुआत करेगा, ठीक है, जीरो डिग्री से पिस्टन बीडीसी पर जब नीचे है तो पिस्टन बीडीसी पर है। अब आपने मोटर की मदद से क्रैंक को घुमाया, क्रैंक ने जब 180 डिग्री एंगल कवर करा तो आपको कौन सा प्रोसेस देखने को मिला? आपका पिस्टन बीडीसी से टीडीसी पर चला गया। आप मुझे बताओ, जब पिस्टन बीडीसी से टीडीसी पर जाएगा तो प्रेशर बढ़ेगा फ्यूल का, एयर फ्यूल मिक्सचर का, या घटेगा? जल्दी से मुझे बताइए।
जल्दी से मुझे बताइए, प्रेशर बढ़ेगा कि प्रेशर घटेगा? अंदाजा लगाओ। मतलब बिल्कुल सिंपल सी बात है, पिस्टन यहाँ बीडीसी पर पहुंचा है, आपने मोटर का इस्तेमाल करा, कोई फ्यूल का इस्तेमाल नहीं करा, एयर फ्यूल का मिक्सचर जल नहीं रहा है, मोटर का इस्तेमाल करा, जैसे ही 180 डिग्री का एंगल आपने घुमाया, क्रैंक 180 डिग्री घूमी, तो ये जो पिस्टन है ये बीडीसी से टीडीसी पर पहुंचा। तो जब बीडीसी से टीडीसी पर पहुंचेगा तो क्या करेगा, कंप्रेशन करेगा, कंप्रेशन करेगा तो प्रेशर इंक्रीज होगा, प्रेशर इंक्रीज होगा। और फिर मोटर तो घूम रहा है, मोटर ने फिर क्या करा, पिस्टन को टीडीसी से बीडीसी पर ले आया। जैसे ही टीडीसी से बीडीसी पर आएगा तो प्रेशर आपका डिक्रीज कर जाएगा। आई बात समझ में कि नहीं आई? तो सिंपल ग्राफ आपका यहाँ पर बन जाता है अगर हम without combustion P theta diagram बनाएं। इस डायग्राम को हम क्या बोलते हैं, मोटरिंग कर्व बोलते हैं। What is the name of this diagram? Motoring curve. ठीक है, मोटरिंग कर्व, मोटरिंग कर्व, ठीक है, this is known as the motoring curve. कि भाई हमने सिंपल मोटर लगा रखी है, पिस्टन ऊपर जाएगा तो कंप्रेशन करेगा, नीचे जाएगा तो एक्सपेंशन करेगा, कंप्रेशन एक्सपेंशन, कंप्रेशन जब जब होता है प्रेशर बढ़ता है, एक्सपेंशन होता है तो प्रेशर घटता है। मगर आपको भी पता है कि मैम रास्ते में, इस कंप्रेशन एक्सपेंशन के रास्ते में एक जगह हमने कंबशन भी करा है। जिस टाइम पर हम कंबशन करेंगे तो एक्सेसिव एनर्जी जनरेट होगी और उस एक्सेसिव एनर्जी से प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। तो होता क्या है, ज़रा ध्यान से देखो, जब आप बीडीसी से टीडीसी की तरफ बढ़ रहे होते हो तो मैंने आपने आपको वॉल टाइमिंग डायग्राम पर बताया था कि टीडीसी पर पहुंचने से पहले ही आप क्या दे देते हो, स्पार्क दे देते हो। टीडीसी पर पहुंचने से पहले ही मान लो करीब यहां पर 160 डिग्री पर आप हो, आपने यहां पर क्या दे दिया, स्पार्क दे दिया, स्पार्क। तो जैसे ही आप स्पार्क दोगे तो क्या होने वाला है, जैसे ही आपने स्पार्क दिया कंबशन का प्रोसेस शुरू होगा। अब आप खुद सोच के मुझे बताओ कि 160 डिग्री पर जैसे ही कंबशन का प्रोसेस शुरू होगा तो आप मुझे बताइए क्या प्रेशर में आपको इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा? तुरंत 160 डिग्री पर क्या प्रेशर में इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा? नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि देखो फ्यूल जो है वो टाइम कंज्यूम करता है। आपने स्पार्क दिया, उस एनर्जी को फ्यूल पहले खाएगा, जब फ्यूल वो एनर्जी खा लेगा, कंबशन के लिए तैयार हो जाएगा, तब फ्यूल के जो पार्टिकल्स हैं वो स्पार्क जनरेट करेंगे, वो इग्नाइट होंगे। So it will take some time. तो हमेशा ध्यान रखो, आपने अगर 160 डिग्री पर स्पार्क दे दिया है तो एग्जैक्टली 160 पर तुरंत प्रेशर पर जंप देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, आई बात समझ में? तुरंत जंप देखने को नहीं मिलता है, तो आप देखोगे कि आपका जो कर्व है वो अभी भी यही वाले कर्व को फॉलो कर रहा है। 170 डिग्री तक आप यहाँ पर ऑब्जर्व करोगे कि आपका कौन सा फेज चल रहा है, प्रिपरेटरी फेज चल रहा है। इस फेज को क्या बोलते हैं, प्रिपरेशन चल रही है भैया, अभी कंबशन हुआ नहीं है, अभी स्पार्क प्लग से स्पार्क दे दिया है, प्रिपरेशन चल रही है। तो प्रिपरेशन अगर चल रही है तो इसको क्या बोलेंगे, प्रिपरेटरी फेज बोलेंगे, प्रिपरेटरी फेज, प्रिपरेटरी फेज। आगे बात समझ में? अब ध्यान से समझो मेरी बात। इसके बाद क्या होगा, प्रिपरेशन आपकी कंप्लीट हो चुकी है। नाउ अब जो फ्यूल है वो बर्न होगा। अब जैसे ही फ्यूल बर्न होगा तो सडन प्रेशर में आपको जंप देखने को मिलेगा, सडन प्रेशर में आपको जंप देखने को मिलेगा। मतलब फ्यूल ने कुछ सेकंड्स लिए, कुछ सेकंड्स लिए अपने आप को तैयार करने के लिए, स्पार्क प्लग से स्पार्क को कंज्यूम करके जलने के लिए, वो टाइम आपको यहाँ पर प्रिपरेटरी फेज दिख रहा है। और इसके जस्ट बाद आपका क्या होगा, फ्लेम प्रोपेगेशन शुरू हो जाएगा। मतलब ये जो फ्लेम है ये बनना शुरू हो जाएंगी और जैसे ही ये फ्लेम बनेंगी तो फ्लेम का प्रोपेगेशन भी शुरू हो जाएगा। तो ये जो फ्लेम का प्रोपेगेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ये आपको कब तक देखने को मिलता है? क्या ऐसा है कि पिस्टन जब टीडीसी पर पहुंचेगा तब तक? नहीं, टीडीसी से बीडीसी की तरफ रवाना हो जाएगा, 180 डिग्री तक पहुंच चुका है। और यहां पर अगर आप देखोगे तो 187 डिग्री तक आपको यहां पर फ्लेम प्रोपेगेशन देखने को मिलने वाला है, 187 डिग्री तक। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद आफ्टर बर्निंग। बहुत ही सिंपल सी बात है। अरे भाई फ्लेम प्रिपरेशन फेज निकल गया, फिर आपका कंबशन शुरू हो गया, ये फ्लेम फ्रंट्स बनना शुरू हो गई, ट्रैवलिंग हो गई, पिस्टन अब नीचे जाएगा। अब आप मुझे बताओ जब एक्सपेंशन का प्रोसेस होगा तो 5-10% जो बचा हुआ रेसिडुअल फ्यूल होगा वो एक्सपेंशन के टाइम पे जल जाएगा, और जब एक्सपेंशन होगा तो प्रेशर आपका रिड्यूस होने वाला है। आई बात समझ में? तो यहां से क्या होने वाला है बेटा, यहां से एक्सपेंशन प्रोसेस होगा तो प्रेशर आपका रिड्यूस होने वाला है। और 187 से लेकर 200 डिग्री तक जो भी फ्यूल बचा होता है वो आपका जल जाता है। ठीक है, तो हमेशा ध्यान रखो यहां से लेकर यहां तक आपको क्या देखने को मिला, फ्लेम प्रोपेगेशन, मेन चीज यहां पर देखने को मिल रही है। उसके बाद तो आफ्टर बर्निंग है, आफ्टर बर्निंग। ठीक है, तो ये हमारा कहलाता है फ्लेम प्रोपेगेशन, फ्लेम प्रोपेगेशन। ठीक है, और यहां पर क्या कहलाता है, this is known as the after burning.
after burning, ठीक है। So this is the three phases, ये तीन फेजेस में पूरा कंबशन si engine में आपका कंप्लीट होता है। इसको मैंने बढ़िया तरीके से लिख भी दिया है। सबसे पहले मैंने आपको फ्लेम फ्रंट समझा दिया, फ्लेम ट्रैवलिंग मतलब फ्लेम प्रोपेगेशन के बारे में बता दिया। अब ये जो कहानी मैंने आपको बताई है ना कि पहले आपने स्पार्क दिया, कुछ डिग्री तक क्रैंक रोटेट करा, मगर प्रेशर में इंक्रीमेंट क्यों नहीं मिला, क्यों नहीं मिला? क्योंकि यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलता है, इग्निशन डिले। मतलब जब फ्यूल जो टाइम कंज्यूम कर रहा है ना खुद को जलाने के लिए, उसको हम लोग बोलते हैं इग्निशन डिले। वो आपको हर फ्यूल में देखने को मिलेगा। सबसे कम इग्निशन कौन से फ्यूल में देखने को मिलेगा? जो गैसियस फेज में होगा। सबसे ज्यादा इग्निशन डिले कौन से फ्यूल में देखने को मिलेगा? जो सॉलिड में होगा। जैसे कि अगर आप कभी भी कोल को बर्न करते हो या वुड को बर्न करते हो, कितना टाइम लेता है जलने में? जलने में टाइम लेता है कि नहीं लेता? इसी तरीके से लिक्विड भी टाइम लेता है, इसी तरीके से गैसेस भी टाइम लेती है, मगर गैसेस सबसे कम टाइम लेती है। लिक्विड में आपको कुछ सेकंड का इग्निशन डिले मिलेगा, मतलब zero point zero zero one five second kind of ignition delay आपको देखने को मिलेगा, और सॉलिड में सबसे ज्यादा होगा, ठीक है। तो ये इग्निशन डिले हो गया कि भाई फ्यूल को एनर्जी दे दी है मगर जलने में टाइम लेगा, फिर जैसे ही जलना शुरू करेगा तो ड्रास्टिक प्रेशर में इंक्रीमेंट आपको देखने को मिलेगा। ये प्रेशर का इंक्रीमेंट आप देख सकते हो, यहां तक आपका फ्लेम प्रोपेगेशन होगा और उसके बाद एक्सपेंशन का प्रोसेस हो रहा है, तो प्रेशर आपका जो है वो डिक्रीज हो गया। क्या ये समझ आया? जल्दी से बताइए, आंसर करिए। क्या ये समझ आया? जल्दी से मुझे बताओ। हमने सब कुछ यहां पर लिख दिया है, सब कुछ लिख दिया है। सबसे पहला फेज क्या है? Preparation phase. अब देखो हिंदी में सुनो इसके बारे में। दिस इज द फेज, ये एक ऐसा फेज है कंबशन जहां पर स्टार्ट होता है स्पार्क प्लग से लेकर उस टाइम तक जब तक प्रेशर का इंक्रीमेंट ऑब्जर्व ना हो। स्पार्क प्लग से लेकर वो पॉइंट जहां तक प्रेशर आपका क्या है, बढ़ा नहीं है, वहां से वहां तक का जो फेज है वो प्रिपरेटरी फेज है, ठीक है। जब हम स्पार्क प्रोवाइड कराते हैं, कुछ फ्यूल पार्टिकल जो स्पार्क प्लग के पास होते हैं वो बर्न करेंगे एंड एनर्जी रिलीज होगी। By these fuel particles is not enough. ये जो एनर्जी रिलीज हुई है ना, ये इतनी इनफ नहीं है कि प्रेशर को इंक्रीज करा सके सिलेंडर के अंदर, तो we don't see any pressure rise, जिसकी वजह से हम कोई भी प्रेशर राइज नहीं देखते हैं। The energy release by these particle generally utilise, जो पहला फ्लेम फ्रंट बना था, जो इसने एनर्जी रिलीज करी थी, इस एनर्जी को जनरली हम यूज करते हैं किसके लिए? To burn the fuel particles near the burning particles. ये जो बर्निंग पार्टिकल्स थे, इनके पास के जो पार्टिकल्स हैं उनको जलाने में ये एनर्जी यूटिलाइज हो जाती है, जिसके कारण से आपको कोई भी प्रेशर में इंक्रीमेंट देखने को नहीं मिलता है।
तो हमेशा ध्यान रखो, ठीक है, हमेशा ध्यान रखो प्रिपरेटरी फेज में कोई भी इंक्रीमेंट प्रेशर में नहीं होगा। आपने एयर फ्यूल का मिक्सचर कंप्रेस कर लिया है, आपने स्पार्क प्लग से स्पार्क दिया, जैसे ही आपने स्पार्क प्लग से स्पार्क दिया तो ये वाले फ्यूल पार्टिकल्स क्या करेंगे, ये वाले फ्यूल पार्टिकल्स इग्नाइट करेंगे। मगर ये इतने कम फ्यूल पार्टिकल्स इग्नाइट करें कि प्रेशर में कोई चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो ये जले, इनके जलने से जो हीट जनरेट हुई वो दूसरे फ्यूल पार्टिकल्स को मिली और फिर जाके प्रेशर में आपको बढ़ोतरी देखने को मिली। तो प्रिपरेटरी फेज में आप देख सकते हो कोई भी प्रेशर का इंक्रीमेंट नहीं होगा, सेम ग्राफ को फॉलो करने वाला है आपका जो कंबशन प्रोसेस है, ठीक है। ये एक चीज समझ आ गई। तो यहाँ पर मैंने प्रिपरेशन फेज में यही लिख दिया है। अब फ्लेम प्रोपेगेशन फेज को समझने की कोशिश करिए, फ्लेम प्रोपेगेशन फेज को समझने की कोशिश करिए। जब second set of fuel particle burn होंगे, मतलब ये first set of fuel particle burn हो गए, अब जब second set of fuel particle मतलब ये वाले फ्यूल पार्टिकल बर्न होंगे, देन आपको क्या देखने को मिलेगा, ट्रेमेंडस एनर्जी रिलीज होगी और इस एनर्जी को हम, ये क्या होगी, डिसिपेट होगी, आगे बढ़ेगी सिलेंडर के अंदर। जब ये एनर्जी आगे बढ़ेगी, this energy would increase the temperature of this cylinder, तब टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो प्रेशर भी बढ़ने वाला है, सबका टेम्परेचर बढ़ेगा और सबका प्रेशर भी आपका बढ़ने वाला है once the next set of fuel particle burn. और ये प्रेशर आपका ऑब्जर्व होगा, कंटिन्यूअसली बढ़ता रहेगा जब तक 90 से 95% फ्यूल पार्टिकल बर्न नहीं हो जाते। स्पार्क प्लग से कंबशन शुरू हुआ, first set of fuel particle जब तक जला कोई प्रेशर नहीं बढ़ा। जब first set of fuel particle ने जो एनर्जी बनाई, जब उससे second set of fuel particle जला तो प्रेशर बढ़ा और फिर ये प्रेशर बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया। कब तक बढ़ता गया? जब तक 90 से 95% फ्यूल कंबशन चैम्बर के अंदर जल नहीं जाता, तब तक ये आपका फ्यूल बढ़-, बर्न होगा, तब तक आपका प्रेशर बढ़ेगा। इस फेज को हम लोग क्या बोलेंगे, फ्लेम प्रोपेगेशन बोलेंगे। और ये फेज जो है कंटिन्यू रहता है 7 to 8 degree after TDC. TDC के बाद भी, मतलब ऐसा नहीं कि टीडीसी पर सारा फ्यूल जल गया, आया पिस्टन, फ्यूल जल रहा है, नीचे चला गया, ठीक है। तो पिस्टन टीडीसी पर जब नीचे जाता है तो 7-8 डिग्री और नीचे जाने के बाद आपका 90 से 95% तक फ्यूल जल जाता है। ट्रिमेंडस का मतलब होता है बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा एनर्जी जनरेट होगी, ठीक है। एक्सेसिव एनर्जी, एक एक्सेसिव एनर्जी को आपको, आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। ट्रिमेंडस का मतलब यही होता है, बहुत ज्यादा एनर्जी बनेगी। भाई फ्यूल जलेगा तो बहुत ज्यादा एनर्जी तो बनेगी ना। ट्रिमेंडस एनर्जी, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, ट्रिमेंडस एनर्जी, ठीक है। अब आफ्टर बर्निंग में क्या होगा भाई, जो 5-10% बचा हुआ फ्यूल है वो बन-, बर्न होगा, एक्सपेंशन हो रहा होगा, प्रेशर रिलीज होगा, तो ग्राफ नीचे आ रहा है। 90 से 95% फ्यूल की बर्निंग हो गई, प्रेशर डिक्रीज होगा एक्सपेंशन की वजह से, और इसी को ही हम क्या बोलते हैं, आफ्टर बर्निंग। 5-10% जो फ्यूल पार्टिकल हैं वो आपके बर्न हो जाएँगे। आप सबसे पहले मुझे ये बताइए कि आपको si engine में कंबशन फील हुआ कि नहीं हुआ कि कैसे कंबशन चल रहा है, पहले ये बताइए सारे के सारे लोग। कितने फेजेस होते हैं मैम? तीन फेजेस होते हैं। सबसे पहले मैम प्रिपरेटरी फेज है, उसमें प्रेशर नहीं बढ़ रहा है, पहला सेट ऑफ फ्यूल पार्टिकल, पहला फ्लेम फ्रंट मैम बनेगा, उस पहले फ्लेम फ्रंट से जो एनर्जी निकलेगी वो दूसरा फ्लेम फ्रंट बनाएगी, फिर तीसरा, फिर चौथा। मैम ये फ्लेम फ्रंट बनते रहेंगे बेटा, कब तक बनेंगे ये फ्लेम फ्रंट? मैम जब तक 90 से 95% फ्यूल बर्न नहीं हो जाता, जब तक ये फ्लेम फ्रंट मैम बनते रहेंगे प्रेशर बढ़ता रहेगा, और इसको हम लोग फ्लेम प्रोपेगेशन बोलेंगे, क्योंकि फ्लेम फ्रंट जो है वो आगे ट्रैवल कर रही है, तो इसका नाम ही फ्लेम प्रोपेगेशन रख दिया। फ्लेम प्रिपरेशन, प्रिपरेटरी फेज क्यों रखा कि मैम वहां पर प्रिपरेशन ही तो चल रही थी, वहां पर मैम प्रिपरेशन ही तो चल रही थी, फ्यूल अपने आप को तैयार कर रहा था जलने के लिए, तो उसको प्रिपरेटरी फेज बोल दिया। आफ्टर बर्निंग का मतलब मैम जब 90 से 95% फ्यूल जल गया तो सारा ऑलमोस्ट काम खत्म हो गया, अब पिस्टन तैयार है नीचे आने के लिए, पिस्टन नीचे आएगा और उस रास्ते में मैम जो बचा हुआ 5-10% फ्यूल होगा ना वो खुद ब खुद जल जाएगा। और हमारा पिस्टन चूंकि नीचे आ रहा है, एक्सपेंशन कर रहा है, तो मैम ऑब्वियस सी बात है एक्सपेंशन के टाइम पर प्रेशर आपका डिक्रीज होगा, तो ये हमारा क्या कहलाता है, एक्चुअल मोटरिंग कर्व कहलाता है। This is your actual curve. Actual में हमें ये कर्व देखने को मिलता है। आ गई बात समझ में? मैम एक चीज ये नहीं समझ आई, हमने पूरा प्रोसीजर समझा, हमने पूरा कंबशन प्रोसेस देखा, मगर ये फील नहीं हुआ कि इसमें रास्ते में नॉकिंग कहां पर हो गई, और मैम एक्चुअल में नॉकिंग है क्या, हमें तो यही फील नहीं हुआ कि इसमें नॉकिंग क्या है। तो अब हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं व्हाट इज नॉकिंग. ठीक है, si engine में जब यही प्रोसीजर चल रहा होता है तो इसमें बीच में नॉकिंग कहां पर आ जाती है। ठीक है, नॉकिंग को फील कराती हूं आपको, थोड़ा सा इंतजार करिए। यहाँ पर आपको वही डायग्राम मैंने फिर से बना के दे दिया है। ये आपका स्पार्क प्लग लगा हुआ है, यहाँ पर इसको आप 10,000 से 20,000 पूरा कर लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, और आपको पता है कि भाई जब फ्यूल पार्टिकल बर्न होंगे, ठीक है, ध्यान से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रही हूँ। पहले हमरा वाला डायग्राम देखो। आप मुझे ये बताओ कि जब फर्स्ट, फर्स्ट फ्लेम फ्रंट जल रही होगी, फर्स्ट फ्लेम फ्रंट, फ्रंट बन रही होगी, तो क्या इससे यहां पर बैठे हुए, ध्यान से सुनना मेरी बहुत इंपॉर्टेंट बात हम पूछ रहे हैं आपसे, यहां पर बैठे हुए फ्यूल पार्टिकल का क्या टेम्परेचर बढ़ रहा होगा? आप बोलोगे कि मैम सर्दियों में तो ऐसा मैंने फील करा है, आ, सर्दियों में मैम मैंने ऐसा फील करा है कि हम यहाँ पर कहीं पर आग जला देते थे और दूर बैठे हैं कहीं मैम, अपने दोस्त से हम यहाँ पर दूर बैठ के बातें कर रहे हैं, मगर मैम कहीं ना कहीं हमको ऐसा लगता था कि यहाँ तक आग की गर्मी आ रही है, मैम कहीं ना कहीं हमारा टेम्परेचर बढ़ ही जाता था।
और मैम ये जो गर्मी पहुंच रही है ना, ये जो ये जो हीट पहुंच रही है, मैम आग तो दूर ही जल रही थी मगर वहां पर भी आग जल रही है तो यहाँ हमें महसूस हो पा रहा है। इसका मतलब है रेडिएशन होता है, रेडिएशन होता है। रेडिएशन की वजह से जो हीट है वो हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर साइड ट्रैवल करती है और आपके बॉडी के टेम्परेचर को भी बढ़ाती है। बात तो सही है भाई, ऐसा तो नहीं है कि यहाँ वाले फ्यूल पार्टिकल का टेम्परेचर तभी बढ़ेगा जब ये लास्ट वाली फ्लेम फ्रंट बनेगी। मैम ऐसा तो नहीं है। जिस समय पर ये पहली फ्लेम फ्रंट बनी होगी उस समय आग तो लगी हुई है कहां पर, नियर दी स्पार्क प्लग, मगर मैम वो जो आग है ना उसकी वजह से यहां पर बैठे हुए फ्यूल पार्टिकल के टेम्परेचर में फर्क आ रहा होगा। कैसा फर्क आ रहा होगा मैम? टेम्परेचर बढ़ रहा होगा मैम, टेम्परेचर बढ़ रहा होगा। मैम जब दूसरी फ्लेम फ्रंट बनेगी उससे जो हीट जनरेट होगी, उससे जो एनर्जी निकलेगी, उसकी भी कुछ हीट यहां तक पहुंचेगी। सेकंड फ्लेम फ्रंट भी टेम्परेचर को बढ़ाएगी, थर्ड फ्लेम फ्रंट भी टेम्परेचर को बढ़ाएगी। मैम जब तक ये फ्लेम फ्रंट बनती रहेंगी बनती रहेंगी बनती रहेंगी, मैम लगातार पिस्टन की सतह पर बैठे हुए जो फ्यूल के पार्टिकल्स हैं इनका टेम्परेचर बढ़ता ही रहेगा। मानते हो कि नहीं मानते हो बताओ? सौ प्रतिशत मानते हो कि नहीं मानते हो इस बात को? अगर कह दोगे कि हाँ मैम इस बात को मानते हैं तो चलाएंगे सेशन। अगर तुमने ये कह दिया कि नहीं मैम हम तो ये सब चीज़ें मानते ही नहीं हैं, तो फिर बंद कर देंगे सेशन। <laughs> कहेंगे जब मानते ही नहीं हो तो क्या करोगे पढ़ के, है कि नहीं? जब मानो ही गई नहीं तो पढ़ पढ़ के क्या करोगे? इतना आसान बना के दूंगी ये वाला चैप्टर आपके लिए कि आप जीवन में कभी भूलोगे ही नहीं। एक तो होता है कि पढ़ के याद कर लिया, एक होता है कि पढ़ लिया आप कभी भूले ही नहीं। आपके केस में दूसरी वाली सिचुएशन होगी। एक से दो घंटा मुझे चाहिए, मतलब अभी साढ़े सात बज रहा है, मुझे नौ बजे तक आपका सपोर्ट चाहिए। ये रहा पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट, ठीक है। थोड़ा जगह और बना लेते हैं ताकि मैं जूम करके चीजें आपको यहाँ पर दिखा पाऊं, ठीक है। वैसे पिस्टन अगर आप देखोगे तो पिस्टन यहाँ टीडीसी पर कहीं पर बैठा हुआ है। अब ध्यान से समझना, बहुत ही प्यारा सा कंसेप्ट आपको बताने जा रही हूं। ये लगाया था आपने स्पार्क प्लग, इस स्पार्क प्लग की वजह से जो एयर फ्यूल का मिक्सचर था, मैं मिक्सचर की क्यों बात कर रही हूं, क्योंकि मैम यहां पर चल रही है बात SI engine की। SI engine में एयर फ्यूल का मिक्सचर अंदर जाता है, तो ये एयर के पार्टिकल्स हो गए और यहीं पर फ्यूल के पार्टिकल्स आप सेट कर दो, यहीं पर फ्यूल के पार्टिकल्स आप सेट कर दो, तो ये किसके पार्टिकल्स हो गए बेटा, फ्यूल के पार्टिकल्स हो गए। ध्यान से समझना मेरी बात, मान लो इनिशियली जो है यहाँ पर पिस्टन के सतह पर जो फ्यूल के पार्टिकल्स बैठे हुए हैं, कौन से, अच्छा si engine है तो हम कौन सा फ्यूल यूज कर रहे होंगे, गैसोलीन। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं कि ये हमारा क्या है, पेट्रोल है। ये हमारा क्या है, पेट्रोल है। हमेशा ध्यान रखो पेट्रोल का जो ऑटो इग्निशन टेम्परेचर होता है, पहले मैं आपको ये दिखा दूं, ठीक है, पहले मैं आपको यहाँ पर ये दिखा दूं, पेट्रोल का जो ऑटो इग्निशन टेम्परेचर होता है वो आपका 280 डिग्री होता है, ठीक है। पहले मैं लिख देती हूँ ऑटो इग्निशन टेम्परेचर का मतलब क्या है, पहले समझाया था आपको प्रीवियस सेशन में। Auto ignition temperature, auto ignition temperature, ध्यान से सुनना मेरी बात। ऑटो इग्निशन टेम्परेचर होता है 280 डिग्री सेंटीग्रेड, ये पेट्रोल का है। ऐसा engine में हम पेट्रोल कंसिडर कर सकते हैं, तो हमने यहाँ पर कंसिडर कर लिया, ठीक है। तो मान लो कंप्रेशन वम्प्रेशन करने के बाद, सब फलाना ढिमकाना करने के बाद पेट्रोल का जो टेम्परेचर है यहाँ पर मान लियो दो एक सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड है। कंप्रेशन वम्प्रेशन करा, टेम्परेचर बढ़ाओगे ही, प्रेशर बढ़ाओगे, कंप्रेशन के बाद प्रेशर टेम्परेचर बढ़ता है। तो मैंने मान लिया ये सारा ड्रामा करने के बाद हमारे पास जो टेम्परेचर है वो पेट्रोल का 150 डिग्री है। अब देखियो जरा ध्यान से, आपने दिया स्पार्क, जैसे ही आपने स्पार्क दिया तो फ्यूल ने थोड़ा टाइम लिया और टाइम लेने के बाद एकदम झमाझम तरीके से जलने लगा। जैसे ही बेटा ये झमाझम तरीके से जला, जैसे ही झमाझम तरीके से जला तो क्या बनी, फ्लेम फ्रंट बनी। क्या बनी बेटा, फ्लेम फ्रंट बनी। इस तरीके से फ्लेम फ्रंट बनी। जैसे ही ये फ्लेम फ्रंट बनी, इसने क्या करा, हीट जनरेट करी। हीट जनरेट करी तो पेट्रोल का जो टेम्परेचर था, आपको पता है ना रेडिएशन हो रहा होगा, यहां से हीट कहाँ पहुंचेगी, ये वाले पार्टिकल्स के पास पहुंचने वाली है, क्योंकि भाई रास्ते में क्या चल रहा है, रेडिएशन चल रहा है। रेडिएशन से भी हीट का ट्रांसफर होता है और प्रेशर वेव्स भी बनती हैं। मतलब एक जगह पर जैसे ही आपका फ्लेम फ्रंट बना, कंबशन हुआ, तो वो जो एनर्जी बनी है वो नीचे वाले जो एयर फ्यूल का मिक्सचर उसको दबाने की कोशिश करते, कहते भाग नीचे भाग तू, ठीक है, क्योंकि क्यों, उसका खुद का प्रेशर एनर्जी बढ़ रही है ना भाई, जल रहे हैं फ्यूल के पार्टिकल्स, एयर के पार्टिकल्स जलेंगे तो उनका प्रेशर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, उनके पास एनर्जी है, जिसके पास एनर्जी है वो खड़ा रहेगा और नीचे वाले फ्यूल पार्टिकल को क्या करेगा, दबाएगा, भगाएगा, नीचे कंप्रेस करेगा। तो ये किसे क्या बोलते हैं, प्रेशर वेव्स का बनना। प्रेशर की वेव्स बनेंगी जो कंप्रेस करेंगी। अच्छा, कंप्रेशन से भी टेम्परेचर बढ़ रहा है और रेडिएशन से भी टेम्परेचर बढ़ रहा है। तो हमेशा ध्यान रखो कि दो कारणों की वजह से टेम्परेचर बढ़ता है, एक तो रेडिएशन की वजह से, दूसरा प्रेशर वेव्स की वजह से, ठीक है। अब देखो जरा, अब ये फ्यूल पार्टिकल एक और को जलाएंगे भाई, एक और फ्लेम फ्रंट बनेगी बेटा। जब ये फ्लेम फ्रंट बनेगी तो ये और ट्रेमेंडस एनर्जी जनरेट करेगी। तो इसका टेम्परेचर जो है पहले मान लो 150 से बढ़कर 160 डिग्री हो गया, 160 डिग्री से बढ़कर मान लो अब 200 डिग्री सेंटीग्रेड चला गया है।
अच्छा, टेम्परेचर पिस्टन का भी बढ़ रहा है, टेम्परेचर पिस्टन का भी बढ़ रहा है, तो पिस्टन महाराज जी भी जो है सॉलिड है ना, सॉलिड के अंदर हीट ट्रांसफर कैपेबिलिटी ज़्यादा है, तो पिस्टन महाराज जी भी अपने टेम्परेचर को ये फ्यूल पार्टिकल को देते रहेंगे, ठीक है, अपनी एनर्जी को इस फ्यूल पार्टिकल को देते रहेंगे। अब क्या होगा, इसके जस्ट पास वाले जो फ्यूल पार्टिकल हैं वो जलेंगे। ध्यान से सुनो मेरी बात, तब जाके इस टॉपिक में मजे आएंगे, ठीक है, ध्यान से सुनो। अब ये फ्यूल पार्टिकल बर्न हुए भैया, ये फ्यूल पार्टिकल बर्न हुए, फिर से टेम्परेचर बढ़ा, अब की बार 250 डिग्री सेंटीग्रेड पहुंच के सीधा 280 डिग्री सेंटीग्रेड पहुंचा। कुछ पिस्टन ने हीट दे दी, कुछ हीट जो थी वो इस वाली फ्लेम फ्रंट ने दे दी, और टेम्परेचर पहुंच गया पेट्रोल का 280 डिग्री सेंटीग्रेड। अब बताओ क्या होगा, अब बताओ क्या होगा। अब आप बोलोगे कि मैम पेट्रोल का ऑटो इग्निशन टेम्परेचर 280 डिग्री था, ये कंबशन के प्रोसेस की वजह से पिस्टन की सर पर बैठे हुए जो फ्यूल के पार्टिकल्स थे उनका टेम्परेचर बढ़ते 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 इतना बढ़ गया कि वो फ्यूल के अपने खुद के ऑटो इग्निशन टेम्परेचर पर पहुंच गया। ऑटो इग्निशन टेम्परेचर को हम सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर भी बोलते हैं। सेल्फ इग्निशन क्या है? खुद ही जल भुन जाना, जल जाना खुद ही, हमने नहीं जलाया, हमने माचिस नहीं दिखाई, खुद ही जल गए। आ रही है बात समझ में? तो जब आप सफल होते हो तो पड़ोसी का टेम्परेचर जो है सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर हो जाता है। अभी उनका टेम्परेचर सेल्फ इग्निशन पर वो नहीं है। अगर आपको अपने पड़ोसियों को, रिश्तेदारों को उनके सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर पर लेके जाना है तो आपको क्या कराना पड़ेगा? बर्निंग। बर्निंग कैसा मतलब? आपका सिलेक्शन, आपका सिलेक्शन होगा, वो खुद ही ऑटो इग्निशन पर पहुंच जाएंगे, खुद ही जल भुन के खाक हो जाएंगे। यही चीज यहाँ पेट्रोल के साथ भी होगी। अब आप खुद सोच के देखो कि ऊपर से फ्लेम फ्रंट आ रही थी, मगर पेट्रोल के जो पार्टिकल्स हैं वो यहाँ पर इतने टेम्परेचर पर पहुंच गए कि सीधा ऑटो तक पहुंच गए हैं। अगर ऑटो इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचेंगे तो यहाँ पर भी अपनी एक अलग कंबशन की जर्नी शुरू हो जाएगी, यहाँ पर अपनी एक अलग की कंबशन की जर्नी शुरू हो जाएगी। फ्यूल यहाँ पर भी जल रहा, ऊपर से तो जलता हुआ आ रहा था, यहाँ से और जलना शुरू कर दिया। तो यहाँ पर आप देखोगे कि मैम एक फ्लेम फ्रंट जो है वो यहाँ से भी बनना शुरू हो चुका है। मैम एक फ्लेम फ्रंट जो है वो यहाँ से भी, एक फ्लेम फ्रंट उधर से, मतलब ये बिल्कुल वैसी बात हो गई कि घास के मैदान में आपने लगाई इधर से आग और आपके दोस्त ने लगाई इधर से आग, ठीक है, इधर से आग इधर बढ़ रही है, इधर से आग इधर बढ़ रही है, बीच में कहीं जाके क्या होगा, ऐसी जगह बनेगी जहां पर आपकी लगाई हुई आग भी जल रही होगी और इनकी लगाई हुई आग भी जल रही होगी। आप मुझे बताओ इस जगह पर क्या आपको डबल एनर्जी नहीं मिलेगी?
भाई आप सिर्फ जला रहे थे, एक एक लाइन एक एक लाइन घास की जलती जा रही थी, एनर्जी मिल रही थी। अब इधर से भी जलती हुई आग पहुंची, इधर से भी आग पहुंची, दो आग जाके एक ही जगह पर एक साथ जलने लगी, तो क्या एनर्जी डबल नहीं हो जाएगी? तो क्या एनर्जी डबल नहीं हो जाएगी? बिल्कुल हो जाएगी एनर्जी डबल। अब जैसे ही ये एनर्जी डबल होगी तो भैया दिक्कतें हैं, वही दिक्कतें आपको यहाँ पर फील करनी है, ठीक है। तो हुआ क्या, नीचे से एक अपना खुद का इंडिविजुअल फ्लेम फ्रंट बन चुका है, ऊपर से एक फ्लेम फ्रंट आ रहा है, तो ये फ्लेम फ्रंट जाके एक जगह बेटा ऐसी आएगी, दोनों फ्लेम फ्रंट जाके क्या बोलेंगे, छई छप्पा छई छपाक छई, ठीक है। दोनों फ्लेम फ्रंट क्या बोलने वाले हैं, छई छप्पा छई छपाक छई, तो यहाँ पर छप्पा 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 छपाक सब कुछ हो जाएगा, डबल एनर्जी प्रोड्यूस होगी। जब इतनी ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होगी तो क्या होगा, पिस्टन की सतह को ये एनर्जी मिलेगी। पिस्टन इस एनर्जी के लिए क्या तैयार था? नहीं तैयार था। पिस्टन को तो एक ही फ्लेम फ्रंट से जो एनर्जी मिल रही थी, एक पूरा प्रोसीजर था कंबशन का कि भाई फ्लेम फ्रंट आएंगी, फ्लेम फ्रंट ट्रैवल करेंगी, ट्रैवल करती जाएंगी और पिस्टन को एक एनर्जी, एक, एक सर्टेन अमाउंट ऑफ एनर्जी मिलेगी। इस एनर्जी के हिसाब से ही आपने सिलेंडर के मटेरियल को डिसाइड करा, इस एनर्जी के हिसाब से ही पिस्टन को डिजाइन करा, इस एनर्जी के हिसाब से ही इनलेट वॉल्व, एग्जॉस्ट वॉल्व, हर एक चीज को डिजाइन करा। अब ये एनर्जी डबल हो गई सडनली। जैसे ही एनर्जी डबल होती है, एक भयंकर सा इंपैक्ट आपके पिस्टन के ऊपर आता है और सिलेंडर से आवाज आती है पिंग करके, आ रही बात समझ में, पिंग करके आवाज आती है और एक, एक हाई एनर्जी का एक इंपैक्ट पिस्टन के ऊपर पड़ता है जाके। इसी को ही बोला जाता है नॉकिंग, और इसी नॉकिंग को इसीलिए हम बोलते हैं पिंगिंग। पिंगिंग भी इसको बोलते हैं, नॉकिंग भी इसको बोलते हैं, और इसी का नहीं नाम है डेटोनेशन, ठीक है। मतलब और इससे प्रॉब्लम क्या आएगी मैम, हमें दिक्कत क्या, बन रहा है तो बनने दो भाई। एक तो पिंग करके आवाज आई, दूसरी चीज क्या है, इतनी जो एनर्जी यहाँ पर प्रोड्यूस हो रही है, इस एनर्जी को बेयर करने के लिए यहाँ पर मटेरियल भी तो वैसा ही होना चाहिए था। तो कई बार क्या होता है, आपको पिस्टन में, सिलेंडर में क्रैक्स देखने को मिलेंगे और कई बार आपको फेल्योर भी देखने को मिलेगा। सो नॉकिंग बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है। क्या समझ आया, जल्दी से मुझे बताइए। यही चीज मैंने यहाँ पर आपको लिख के दी है। अब लिखावट देखिए, मैंने बोला कि नॉकिंग एनर्जी का ट्रांसफर अगर आप देखोगे तो दो कारणों की वजह से एनर्जी का ट्रांसफर दिखेगा, रेडिएशन की वजह से, प्रेशर वेव्स की वजह से। फिर मैंने आपको क्या दिखाया, मैंने कहा देखो ये सिलेंडर देखो, इस सिलेंडर को जब आप देखोगे तो ये प्रेशर वेव ये बन रहा है फ्लेम फ्रंट, ये फ्लेम फ्रंट आराम से ट्रैवल कर रहा है। जब ये फ्लेम फ्रंट ट्रैवल करेगा तो रेडिएशन की वजह से यहाँ पर बैठे हुए जो फ्यूल के पार्टिकल्स होंगे इनको दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। तो फ्लेम फ्रंट में ऊपर देखोगे तो बर्न पार्टिकल्स हैं, नीचे देखोगे तो अनबर्न पार्टिकल्स आपको देखने को मिलेंगे। नीचे अनबर्न पार्टिकल्स हैं क्योंकि जल रहे हैं, ऊपर वाले जल चुके हैं तो बर्न पार्टिकल्स हैं। फिर मैंने यहाँ पर आपको क्या दिखाया कि इसको हम लोग डेटोनेशन भी बोल सकते हैं, नॉकिंग भी बोल सक-, बोल सकते हैं, हैमरिंग भी बोल सकते हैं, क्योंकि एक हैमरिंग इफेक्ट ही आपके पिस्टन पर आपको फील होने वाला है, तो इसको हैमरिंग भी बोल सकते हैं, उसको पिंगिंग भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो होता क्या है, देखो यहाँ पर एक बढ़िया सा डायग्राम मैंने थोड़ा सा कोशिश करी है कि अच्छा सा बना पाऊँ। तो आप देख रहे हो कुछ फ्लेम फ्रंट्स आपकी यहाँ से बन रही हैं, ठीक है, कुछ फ्लेम फ्रंट्स आपकी यहाँ से बन रही हैं, these are the flame fronts, these are the flame fronts, ठीक है। और कुछ फ्लेम फ्रंट्स नीचे से बनना शुरू हो गई हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ से फ्लेम फ्रंट क्यों ट्रैवल हो रही है? क्योंकि टेम्परेचर बढ़ते बढ़ते टेम्परेचर ऑटो इग्निशन पर पहुंच चुका है। टेम्परेचर बढ़ते बढ़ते टेम्परेचर ऑटो इग्निशन पर पहुंच चुका है। अब एक बार ऑटो इग्निशन पर पहुंचेगा तो बीच में कहीं पर ऐसा आपको देखने को मिलेगा जहां पर दो फ्लेम फ्रंट्स एक साथ बनने वाली हैं, two flame fronts burn together. अब इससे दिक्कत क्या हुई? When a fluid particle burn some energy will release. जब फ्लूइड पार्टिकल बर्न होगा तो कुछ एनर्जी रिलीज होगी एंड इस ये एनर्जी जो है डिसिपेट होगी हर डायरेक्शन में in the form of radiation and pressure wave. यहां तक समझ आ गया होगा सभी लोगों को। When fluid particle burns, जब फ्लूइड पार्टिकल बर्न होते हैं, सम एनर्जी विल रिलीज, कुछ एनर्जी रिलीज होती है and this energy dissipate in all direction in the form of radiation and pressure wave. और ये एनर्जी प्रेशर वेव और रेडिएशन के फॉर्म में पूरे सिलेंडर के अंदर हर जगह ट्रांसफर होती है, ठीक है। These radiation and pressure wave while traveling generally compress the fuel and air particle coming in a way. In the process, temperature of air and fuel particle increase while the energy getting dissipated. जब ये प्रेशर वेव्स ट्रैवल करती हैं तो अपने रास्ते में आने वाले जो एयर फ्यूल के पार्टिकल होते हैं उसको जनरली दबाने की कोशिश करती, कंप्रेस करने की कोशिश करती हैं, जिसकी वजह से फ्यूल पार्टिकल्स का टेम्परेचर बढ़ता है, ठीक है, फ्यूल पार्टिकल्स का टेम्परेचर बढ़ता है, ठीक है, समझ आ गई बात। The fuel particle near piston absorb some energy. जो पिस्टन के पास फ्यूल पार्टिकल होंगे एनर्जी को एब्जॉर्ब करेंगे, टेम्परेचर बढ़ाएंगे। इस टेम्परेचर की वजह से फ्यूल पार्टिकल क्या करेंगे, कहाँ पहुंच जाएंगे, it may increase beyond the auto ignition temperature, अपने ऑटो इग्निशन टेम्परेचर से ऊपर चले जाएंगे। इस केस में कंबशन स्टार्ट हो जाएगा फ्यूल पार्टिकल का पिस्टन के ऊपर और एक दूसरी फ्लेम फ्रंट बन जाएगी, ठीक है। This flame front will travel in the upward direction. एक फ्लेम फ्रंट ऊपर से नीचे आ रही है, एक नीचे से ऊपर, एक ऊपर से नीचे, एक नीचे से ऊपर, दोनों जाके एक बीच में क्या करेंगी, When two flame front primary and secondary meets, the rate of burning of fuel double. Due to this intensity, the pressure waves increase and cylinder component experience severe pressure. जिसकी वजह से सिलेंडर के जो कंपोनेंट्स हैं सीवियर प्रेशर को फील करेंगे सिलेंडर के अंदर, और इसी फिनोमेना को जहां पर दो फ्लेम फ्रंट एक साथ बनते हैं और हाई एनर्जी डिसिपेट करते हैं, इसी को ही हम नॉकिंग और पिंगिंग बोलते हैं। अगर आप उस ग्राफ में देखना चाहो कि कहां पर आपको देखने को मिलेगा कंबशन, तो देखो इनिशियल आपने स्पार्क प्लग से स्पार्क दिया तो उतना कंबशन तो हुआ नहीं है। देखो एक चीज समझने की कोशिश करो, आपको ऐसा नहीं लगता कि यहाँ का टेम्परेचर बढ़ने में कुछ टाइम लेगा? टाइम लेगा कि नहीं? ऐसा तो है नहीं कि पहली फ्लेम फ्रंट बनी और ये ऑटो इग्निशन पर पहुंच गया, ऐसा तो नहीं होगा। उधर फ्लेम फ्रंट बनी मतलब प्रिपरेटरी फेज हो गया, वो फ्लेम फ्रंट ट्रैवल करी मतलब क्या चल रहा है, फ्लेम प्रोपेगेशन चल रहा है। और फ्लेम प्रोपेगेशन में भी जब ऐसा मान सकते हैं कि 60-70% फ्यूल जलने लगे, उतनी एनर्जी जनरेट होने लगे, जिस एनर्जी की वजह से यहाँ के फ्यूल ऑटो इग्निशन पर पहुंचने लगे। आ रही बात समझ में? तो प्रिपरेटरी फेज के टाइम पर नॉकिंग नहीं होगी, फ्लेम प्रोपेगेशन की स्टार्टिंग में नॉकिंग नहीं होगी। नॉकिंग कब होगी? फ्लेम प्रोपेगेशन के एंडिंग में। रीजन क्या है? क्योंकि मैम फ्यूल पार्टिकल्स जो बैठे हैं उनके टेम्परेचर को बढ़ने में भी तो समय लगेगा ना। ऐसा तो नहीं हो सकता कि भाई भाई तुरंत आए, तुरंत सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर है, तुरंत 280 पर पहुंच गया। अरे 280 पर पहुंचने की एक जर्नी है, हीट ट्रांसफर की एक जर्नी है, हीट ट्रांसफर होने में भी एक, एक समय लगने वाला है। आ रही है बात समझ में? कितने लोगों को ये बात समझ आ गई है पहले मुझे ये बताइए। नॉकिंग क्या है, क्या आपको ये बात समझ आई? और मैं बात कर रही हूँ नॉकिंग किसमें, si engine में। तो आपने देखो प्रिपरेटरी फेज हो गया, फ्लेम प्रोपेगेशन शुरू हो गया, फ्लेम प्रोपेगेशन के एंड साइड पर आप देख सकते हो ये नॉकिंग होगी, तो ग्राफ में ऐसी आपको उथल पुथल नजर आने वाली है, सडनली एक्सेसिव प्रेशर में चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो ये जो यहाँ पर आपको ये जो उथल पुथल दिख रही है इसी को ही हम क्या बोलते हैं, नॉकिंग। कोई आपसे पूछता है कि नॉकिंग पी थीटा डायग्राम में कहां पर होती है, मोटरिंग कर्व में कहां पर होती है, तो हमेशा बोल देना फ्लेम प्रोपेगेशन के एंड साइड पर नॉकिंग देखने को मिलेगी। ठीक है, यहां से फ्लेम प्रोपेगेशन कहीं से शुरू हो गया होगा, तो देखो स्टार्टिंग में नहीं हुई है, ठीक है, एंडिंग के टाइम पर हुई है जब ज्यादा टेम्परेचर ऑलरेडी सिलेंडर का बढ़ चुका है। So this is all about knocking, this is all about knocking. तो आपने अभी तक क्या समझा, si engine में कंबशन कैसे होता है और कंबशन के दौरान नॉकिंग कैसे होती है, चाहे कह दो पिंगिंग कैसे होती है, चाहे कह दो हैमरिंग कैसे होती है, चाहे कह दो डेटोनेशन कैसे होता है। ठीक है, so this is the complete concept. अब बात करते हैं नॉकिंग की वजह से high intensity pressure waves strike करेंगी कंपोनेंट पर और component may not have strength to absorb the shock and might fail. Component भी आपके यहां पर क्या हो सकते हैं, फेल हो सकते हैं। अब बात करते हैं कॉजेज ऑफ नॉकिंग। ठीक है, आप मुझे यहां पर सिंपल पहले एक भाषा में बताओ नॉकिंग किसके कारण हुई, जल्दी से बताओ।
आपको एक मेन इंपॉर्टेंट कारण क्या दिखा जिसकी वजह से नॉकिंग हुई? एक मेन इंपॉर्टेंट एक पैरामीटर, बस नाम ले लो उस पैरामीटर का कि मैम यही पैरामीटर है जिसके कारण नॉकिंग की समस्या हमको देखने को मिली। बताइए, आंसर करिए। नहीं, एंड चार्ज बर्न किसकी वजह से हुआ? प्रेशर की वजह से। बहुत ही बढ़िया। अच्छा, अगर प्रेशर का नाम ले रहे हो तो ये भी कह सकते हैं टेम्परेचर, मतलब जो टेम्परेचर प्रेशर कहने वाले हैं वो कुछ हद तक सही हो सकता है, क्योंकि प्रेशर बढ़ा टेम्परेचर भी बढ़ा। ठीक है, तो हमको ये समझ आया कि प्रेशर बढ़ेगा या टेम्परेचर बढ़ेगा, क्योंकि प्रेशर टेम्परेचर एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ही होते हैं, तो नॉकिंग हमको यहाँ पर देखने को मिलेगी। ठीक है, अब एक चीज ऑब्जर्व करना, मैंने आपको एक चीज बोली थी इंट्रोडक्टरी पार्ट में, si engine का कंप्रेशन रेशियो कम होता है as comparison to the CI engine. याद है ये बात? वहां पर प्रूव नहीं करा था मैंने, लिखवा दिया था कि भाई तुम लिख लो si engine का जो कंप्रेशन रेशियो होता है वो 6 से 10 होता है, याद आया कि नहीं आया? और CI engine का जो कंप्रेशन रेशियो होता है वो 16 से 20 होता है, वो 16 से 20 होता है। अब तुम ये बात फील कर पा रहे होगे कि क्यों si engine का कंप्रेशन रेशियो कम रखा जाता है। रीजन बताऊं, इन दोनों के ऑटो साइकिल पर काम करती है ना, si engine किस पे काम करता है? ऑटो पर काम करता है, तो दोनों का टीएस बना लो, पीवी बना लो, ये है कंप्रेशन रेशियो। वन पॉइंट हो गया। अब टू को जितना ऊपर चढ़ाओगे, जैसे मान लो अभी टू यहाँ था, पहले टू यहाँ था, आपने कंप्रेशन रेशियो और बढ़ा दिया, तो आपको कंप्रेशन रेशियो है क्या, आर है क्या, V one by V two है ना, तो जितना we to घटा दोगे और जितना कंप्रेशन करा दोगे उतना आर की वैल्यू आपकी बढ़ जाएगी। तो आप एक चीज देखो, कंप्रेशन रेशियो बढ़ाओगे तो आप यहाँ पर ऑब्जर्व कर पा रहे होगे कि आपका टेम्परेचर भी तो बढ़ता है। कंप्रेशन रेशियो बढ़ाओगे तो प्रेशर बढ़ेगा, मगर प्रेशर के साथ साथ टेम्परेचर भी तो बढ़ जाएगा। तो क्या si engine में बहुत ज्यादा कंप्रेशन रेशियो रखा जा सकता है? सोच के बताओ, यस और नो में जवाब दो मुझे। क्या si engine में ज्यादा कंप्रेशन रेशियो प्रेफरेबल होगा क्या? क्योंकि आपने तो देखा था कि मैम si engine ऑटो साइकिल पर काम करती है और एफिशिएंसी का फॉर्मूला होता है one minus one upon R की पावर गामा माइनस वन, are बढ़ाते हैं तो एफिशिएंसी बढ़ती है, तो मुझे तो मैम हाईली एफिशिएंट engine चाहिए। अगर मैम हाईली एफिशिएंट engine मिलेगा तो मजा आ जाएगी। तो मैम कंप्रेशन रेशियो बढ़ाओ ना, क्यों नहीं बढ़ा रहे हो आप? उसको 20 कर दो, उसको 25 कर दो, उसको 30 कर दो, क्यों नहीं कर रहे हो आप? कंप्रेशन रेशियो क्यों नहीं बढ़ा रहे हो? भैया जी ये बवाल, ये बवाल कौन झेलेगा? हम बढ़ा देंगे, आपके सिस्टम की एफिशिएंसी बढ़ा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ये बवाल कौन झेलेगा? आ रही बात समझ में?
भले ही कंप्रेशन रेशियो बढ़ने से एफिशिएंसी बढ़ती हो si engine की, मगर एफिशिएंसी बढ़ाने का ये मतलब थोड़ी नहीं है पूरे सिस्टम की ही वाट लगवा देंगे, नॉकिंग करवा देंगे। आ रही है बात समझ में? कंपोनेंट्स ही फेल करवा दिए, सिलेंडर में ही क्रैक पड़वा दिए, सिस्टम एफिशिएंट है हमारा भाई, कोई दिक्कत नहीं है, एफिशिएंसी मस्त मिल रही है। तो इस तरीके से थोड़ा सा सोचने की कोशिश करिए कि कंप्रेशन रेशियो हमारे हाथ में है, but we can't increase it very much, क्योंकि कंप्रेशन रेशियो बढ़ने से प्रेशर बढ़ता है, प्रेशर बढ़ता है तो टेम्परेचर बढ़ता है। अब थोड़ा सा फील करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, फील करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला जो हमारा कंसेप्ट है वो है कॉज ऑफ नॉकिंग। नॉकिंग के क्या कॉजेज हैं और लिख के ले लो, SSC JE में जो क्वेश्चंस आएंगे नॉकिंग से वो यहां से आएंगे, यहां से आएंगे। कॉज ऑफ नॉकिंग से पूछेगा, कंप्रेशन रेशियो बढ़ा दिया, knocking tendency will increase, knocking tendency will decrease, knocking tendency will remain constant, none of the above, यही पूछेगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहले मैंने यहां पर इसीलिए कंप्रेशन रेशियो को लिया है। अगर आप यहां पर कंप्रेशन रेशियो को बढ़ाओगे, ध्यान से देखो, कंप्रेशन रेशियो को अगर आप बढ़ाओगे तो कंप्रेशन रेशियो क्या होता है, P two by P one, no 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 no, V one by V two, V one by V two, ठीक है। और जरा यहां पर एक चीज और समझने की कोशिश करो, हम प्रोसेस वन से लेकर टू की बात करते हैं, ठीक है। लास्ट सेशन में ये सब प्रोसेस मैं आपको दिखा चुकी हूँ, तो होपफुली इतना मैं आपसे एक्सपेक्ट कर सकती हूँ कि वन से टू रिवर्सिबल एडियाबैटिक कंप्रेशन था, तो फॉर्मूला मिला था T two by T one is equal to the V one by V two की होल पावर गामा माइनस वन, जिसमें आपने रखा था कि T two by T one जो होगा मैम वो हो जाएगा आर की पावर गामा माइनस वन, ठीक है, आर की पावर गामा माइनस वन। तो देखो आफ्टर कंप्रेशन जो टेम्परेचर है वो टी टू है, तो ये हो जाएगा टी वन आर की पावर गामा माइनस वन। आपने बोला कि मैम चलिए कंप्रेशन रेशियो बढ़ाइए, मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए एफिशिएंसी। आपने जैसे ही यहाँ पर कंप्रेशन रेशियो को बढ़ाया, आपका आफ्टर कंप्रेशन टेम्परेचर बढ़ गया। ये बिल्कुल वैसे ही बात हो गई कि पहले तो आफ्टर कंप्रेशन टेम्परेचर जो था वो हमने 150 डिग्री माना था, मगर कंप्रेशन रेशियो बढ़ जाने की वजह से ये 200 डिग्री हो गया। अब कंप्रेशन के बाद ही जब ऑलरेडी टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, कंप्रेशन के बाद ही ऑलरेडी टेम्परेचर 200 पर पहुंच गया है, तब तो नॉकिंग पक्का होगी, क्योंकि 200 से अब उसको 280 डिग्री पहुंचने में बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगने वाला, तुरंत पहुंच जाएगा। आ रही बात समझ में? तो हमको कंप्रेशन रेशियो का ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि आपको मैंने मैथमेटिकली दिखाया है, आर बढ़ाओगे तो एग्जिट पर टेम्परेचर बढ़ जाएगा। Auto ignition temperature should not reach, अगर रीच नहीं कराना है तो कंप्रेशन रेशियो को घटाइए ताकि एग्जिट पर टेम्परेचर, मतलब आफ्टर कंप्रेशन जो टेम्परेचर हो वो पहले से ही कम होना चाहिए। उसके बाद फिर कंबशन से तो टेम्परेचर बढ़ेगा ही। अगर आफ्टर कंप्रेशन टेम्परेचर कम होगा तो कंबशन के बाद जो टेम्परेचर बढ़ रहा है वो ऑटो तक नहीं पहुंचेगा। मगर कंप्रेशन के बाद ही अगर आपने फ्यूल का टेम्परेचर पहले से ही खूब बढ़ा दिया है तो फिर कंबशन के बाद जो टेम्परेचर बढ़ेगा तो ऑटो इग्निशन टेम्परेचर पहुंचना आसान होगा। इसी वजह से याद रखो, कंप्रेशन रेशियो घटाओगे तो नॉकिंग टेंडेंसी घटेगी। इसी कारण से maximum compression ratio SI engine में हम 12 ले लेते हैं, अदरवाइज 6 से 10। कंप्रेशन रेशियो घटाने से डेफिनेटली एफिशिएंसी पर फर्क पड़ता है। कंप्रेशन रेशियो घटाओगे तो एफिशिएंसी घटेगी। क्लियर है? पहला इंपॉर्टेंट पार्ट। आज कुछ याद नहीं करना पड़े, गारंटी है। एस आई सी आई का पढ़ाऊंगी एकदम ऐसे ही रट जाएगा आपको, क्योंकि बहुत प्रैक्टिकल कंडीशंस हैं यहाँ पर डिस्कशन के लिए। बताइए जल्दी से, ठीक है ना? क्लियर हो गया मस्त तरीके से। अब देखो जरा, increasing inlet temperature, inlet temperature में हम कैसे बढ़ाएंगे? वो तो एम्बिएंट है, वो हमारे हाथ में कैसे है? अरे भैया, अपनी गाड़ी लेके किसी एक दिन लद्दाख चले जाना और अपनी गाड़ी लेके किसी एक दिन गर्मियों की दुबई में गुजार लेना। आपने सुना होगा कि दुबई जैसे शहर में, सऊदी अरेबिया जैसे शहर में गर्मियों के टाइम पर 50-55 डिग्री सेंटीग्रेड तक भी टेम्परेचर पहुंच जाता है, क्योंकि रेगिस्तानी इलाका है, गर्म गर्म बहुत होता है वहां पर, ठीक है। और इसी के साथ अगर आप गाड़ी लेके जम्मू कश्मीर निकल गए दिसंबर में, वो भी बर्फ पड़ रही है, minus two three degree centigrade temperature चल रहा है, तो वहां पर तो इनलेट टेम्परेचर कम हो जाएगा ना, वहां पर तो इनलेट टेम्परेचर कम हो जाएगा। तो इनलेट टेम्परेचर आप समझ पा रहे होगे कि जैसे ही आप लोकेशन चेंज करोगे आपका इनलेट टेम्परेचर में फर्क पड़ने वाला है, बिल्कुल पड़ेगा, ठीक है। तो आप खुद सोचो कि आपने मान लो इनलेट टेम्परेचर को इंक्रीज कर दिया, आप अपनी गाड़ी को लेकर दुबई पहुंच चुके हो, बहुत ही बढ़िया, इनलेट टेम्परेचर बढ़ चुका है। अब देखो जरा, अभी अभी हमने एक एक्सप्रेशन जनरेट करा कि T2 बराबर क्या होता है, T1 होता है और R की पावर गामा माइनस वन होता है, यही तो बनाया था। देखो इधर इनलेट टेम्परेचर क्या है मैम, T1 है, T1 inlet temperature है, मतलब बिफोर कंप्रेशन टेम्परेचर T1 है, तो आफ्टर कंप्रेशन भी टेम्परेचर बढ़ जाएगा, बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? तो इसका मतलब है अगर आप अपनी गाड़ी लेके जम्मू कश्मीर गए तो नॉकिंग टेंडेंसी बढ़ी, इंक्रीज हुई या डिक्रीज हो गई, बताओ जरा। अगर आप अपनी गाड़ी लेके जम्मू कश्मीर चले गए तो नॉकिंग टेंडेंसी इंक्रीज होगी कि डिक्रीज होगी?
आंसर करिए। नॉकिंग टेंडेंसी विल इंक्रीज और डिक्रीज? नॉकिंग टेंडेंसी बताइए, बहुत ही प्यारा सा सवाल है। डिक्रीज हो जाएगी क्योंकि इनलेट टेम्परेचर घटा दिया तो एग्जिट टेम्परेचर घट गया। एग्जिट टेम्परेचर मतलब आफ्टर कंप्रेशन टेम्परेचर बहुत ज्यादा नहीं है। अगर टेम्परेचर बहुत ज्यादा नहीं है तो कंबशन के बाद भी टेम्परेचर हो सकता है ऑटो इग्निशन पर ना पहुंचे, ठीक है। अगर इनलेट टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो फिर टी टू बढ़ जाएगा, मतलब दुबई लेके चले गए, ठीक है, ध्यान रखिए इस बात को। अगर गाड़ी दुबई लेके चले गए तो नॉकिंग एकदम पक्का पक्का होगी, मगर गाड़ी जम्मू कश्मीर लेके चले गए तो नॉकिंग नहीं होने वाली, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखो, अगर आप इनलेट टेम्परेचर, अगर आप इनलेट टेम्परेचर को इंक्रीज करते हो तो फिर होता क्या है, आपका एग्जिट टेम्परेचर भी इंक्रीज हो जाता है और नॉकिंग, नॉकिंग टेंडेंसी भी इंक्रीज हो जाती है, नॉकिंग टेंडेंसी भी आपकी इंक्रीज हो जाती है। क्या ही बात है, बहुत ही बढ़िया। इनलेट टेम्परेचर से भी हमने यहाँ पर इसको सीखा। Now let's talk about increase inlet pressure, ठीक है। इनलेट प्रेशर मतलब अगर हम यहाँ पर P1 को बढ़ा दें, ये है हमारा, अगर हम P1 को बढ़ा दें, इस पूरे डायग्राम को जरा ऑब्जर्व करो, अगर हम इनलेट प्रेशर को बढ़ा देंगे तो क्या होगा बताइए, बताइए। अगर हम इनलेट प्रेशर को बढ़ा दें तब क्या होगा? एक चीज समझने की कोशिश करिए, इनलेट प्रेशर को अगर आपने बढ़ाया तो यहाँ पहुंच गया इनलेट प्रेशर। आपको भी पता है कि प्रेशर और टेम्परेचर का रिलेशन हमेशा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। अगर आप प्रेशर को बढ़ा दोगे तो ऑटोमेटिकली इनलेट टेम्परेचर बढ़ जाएगा, इनलेट टेम्परेचर बढ़ गया तो एग्जिट टेम्परेचर बढ़ जाएगा, मतलब आफ्टर कंप्रेशन टेम्परेचर बढ़ जाएगा, तो नॉकिंग होगी होगी। बहुत ही सिंपल सी बात है, ध्यान से सुनिए इस बात को कि अगर आपने, ठीक है, इनलेट मतलब P1 टेम्परेचर को बढ़ाया, अगर P1 टेम्परेचर को बढ़ाओगे तो T1 टेम्परेचर ऑटोमेटिक बढ़ेगा, T1 टेम्परेचर बढ़ेगा तो अभी अभी आपने देखा कि T2 T1 में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का रिलेशन है, ये भी ऑटोमेटिक बढ़ेगा और नॉकिंग भी जो है वो आपकी क्या होने वाली है, बढ़ने वाली है। नॉकिंग भी जो होने वाली है बेटा वो आपकी बढ़ने वाली है। खतरनाक, बहुत ही बढ़िया, नॉकिंग भी आपकी बढ़ने वाली है, नॉकिंग टेंडेंसी विल इंक्रीज, ठीक है। तो कभी कोई पूछता है कंप्रेशन रेशियो बढ़ाया नॉकिंग बढ़ेगी, इनलेट टेम्परेचर बढ़ाया नॉकिंग बढ़ेगी, इनलेट प्रेशर बढ़ाया नॉकिंग बढ़ेगी। नाउ इंक्रीज द लोड, चलो यहां पर डिस्कस करते हैं, लोड के बारे में डिस्कस करते हैं। चलो मान लो जैसे कि मतलब आप, आप गाड़ी से जा रहे थे, ठीक है ना, रास्ते में आपके चार दोस्त मिल गए, तो आपने कहा कि भाई अब दोस्त है मेरे, इनको छोड़ के तो नहीं जा सकते, तो आपने रास्ते में चारों चंगू मंगू छंगू सबको जो है बिठा लिया, ठीक है। तो आपकी गाड़ी में पहले तो आप ही बैठे हुए थे, पहले तो यहाँ पर सिर्फ आप, आप ही बैठे हुए थे, तो कोई दिक्कत नहीं थी। अब आपका एक दोस्त आ गया चंगू, एक और दोस्त आ गया मंगू, एक और दोस्त आ गया, ठीक है, लफंगू, ऐसे चार लफंगे <laughs> बैठ के गाड़ी से जा रहे थे। लोड बढ़ गया गाड़ी पे कि नहीं बढ़ गया? अब आप मुझे बताओ, अक्सर आपने ऐसा ऑब्जर्व करा होगा कि जब एक गाड़ी पर तीन चार लोग बैठ जाते हैं तो एक्सेलरेटर जो है, जो थ्रॉटल है, वो आपको पूरा खींचना पड़ता है। क्या थोड़े थ्रॉटल पे गाड़ी उठती है? क्या थोड़े थ्रॉटल पर गाड़ी उठती है? कभी नहीं उठती भाई साहब। थ्रॉटल जो है आपको पूरा खींचना पड़ेगा, फुल एक्सेलरेटर, तब जाके गाड़ी जो है खींचती है, चार पांच लफंगों को लेके आगे बढ़ती है। आ रही बात समझ में? तो जब आप फुल थ्रॉटल खोलते हो, फुल थ्रॉटल, तो इसका मतलब है you are trying to burn more fuel. आप engine से ज्यादा पावर खींचने की कोशिश कर रहे हो ताकि आपके चार लफंगों को लेके गाड़ी आगे चल सके। तो ज्यादा फ्यूल बर्न होगा, अगर ज्यादा फ्यूल बर्न होगा तो ज्यादा एनर्जी भी रिलीज होगी, ज्यादा एनर्जी रिलीज होगी तो टेम्परेचर भी ज्यादा बढ़ेगा। बढ़ेगा कि नहीं भाई? अगर भैया जी हम धीमे धीमे चल रहे हैं, हमारा बॉडी भी engine ही है, हम धीमे धीमे चलेंगे हमारी बॉडी का टेम्परेचर कम बढ़ेगा। मगर अगर हमको भगा दिया जाए, ट्रेडमिल चला दी जाए छह मीटर प्रति सेकंड, सात मीटर प्रति सेकंड, तो भाई जो हमारी दौड़ने की क्षमता होगी उससे हम कैसे हो जाएंगे, हाँफने भी लगेंगे और बॉडी का टेम्परेचर भी खतरनाक तरीके से बढ़ेगा, गर्मी लगने लगेगी, स्वेटिंग होने लगेगी। तो इसका मतलब है कि किसी भी engine से ज्यादा काम लोगे तो वो गर्म हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप किसी भी गाड़ी में लोड को इंक्रीज कर दोगे तो ज़्यादा पावर चाहिए, ज़्यादा फ्यूल सप्लाई चाहिए, तो टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो ऑटो इग्निशन रीच करने की ज़्यादा चांसेस हैं, तो नॉकिंग की भी टेंडेंसी बढ़ जाएगी। बताइए भाई, कोई दिक्कत होनी ही नहीं चाहिए, है कि नहीं? कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए यहाँ पर। फट से समझ आ जाना चाहिए कि बात तो सही कह रहे हो मैम, ज़्यादा लोड, ज़्यादा एनर्जी रिक्वायर्ड, ज़्यादा एनर्जी रिक्वायर्ड मीन्स ज़्यादा फ्यूल बर्निंग, ज़्यादा फ्यूल बर्निंग मीन्स ज़्यादा टेम्परेचर, ज़्यादा temperature means more chances to reach auto ignition, auto ignition पहुंचने के सबसे ज़्यादा चांसेस हैं, और अगर पहुंचने के चांसेस हैं तो नॉकिंग की टेंडेंसी भी ज़्यादा ही है। अब सुनो मेरी बात, अगर हम स्पीड ऑफ द engine को बढ़ा दें, आप मुझे बताओ, अच्छा ठीक है, स्पीड ऑफ द engine को अगर हम बढ़ा दें, मतलब पिस्टन जो है ऐसे तड़ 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 रेसिप्रोकेटिंग मोशन करने लगे, TDC BDC TDC BDC, speed बढ़ेगी तो क्रैंक तेजी से रोटेट करेगी, क्रैंक तेजी से रोटेट करेगी तो पिस्टन भी क्या करेगा, तेजी से रोटेट करेगा। स्पीड बढ़ाने पे क्या लग रहा है, आपकी नॉकिंग बढ़ेगी कि घटेगी? सोच के बताइए क्या लग रहा है आपको, नॉकिंग बढ़ेगी कि नॉकिंग घटेगी?
इंक्रीज होगी, बहुत ही बढ़िया। डिक्रीज होगी, जबरदस्त। कुछ लोग कह रहे हैं बढ़ेगी, कुछ लोग कह रहे हैं कि मैम घट जाएगी, कुछ लोग कह रहे हैं बढ़ेगी, कुछ लोग कह रहे हैं कि मैम घट जाएगी। सही है भाई। अच्छा देखो होगा क्या, अगर स्पीड बढ़ाई है आपने गाड़ी की, ठीक है, तो आपको भी पता है कि पिस्टन इतनी तेजी से रेसिप्रोकेटिंग मोशन करेगा। अच्छा एक चीज ये भी देखी होगी कि गाड़ी जब 150 पे चलती है तो मन में धुक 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 होता है, दिल की धड़कनें बढ़ती हैं, बताओ क्यों? गाड़ी 60 पे चल रही है तो कॉन्फिडेंस से रोक लेंगे भाई, कोई दिक्कत नहीं है। मैं भी जब 60 पे गाड़ी चलाती हूँ एकदम सुपर कॉन्फिडेंट रहती हूँ, अरे कुछ भी हो जाए गाड़ी में ब्रेक भी नहीं लगेगा तो पैर से रोक लेंगे, है कि नहीं, इतना कॉन्फिडेंस रहता है। मगर गाड़ी जब 150 पे भागती है, गाड़ी जब 150, 140, 130, 120 पर भागती है तो दिल की धड़कन तो बढ़ती है। क्यों बढ़ती है? क्योंकि गाड़ी की स्पीड बहुत ज़्यादा है। स्पीड बहुत ज़्यादा होने की वजह से गाड़ी में वाइब्रेशंस भी ज़्यादा होते हैं। क्यों? क्योंकि इंजन्स में ज़्यादा वाइब्रेशन हो जाते हैं। बहुत तेज़ी से क्रैंक घूम रहा है ना, बहुत तेज़ी से क्रैंक घूम रहा है, बहुत तेज़ी से क्रैंक के घूमने की वजह से और पिस्टन का एकदम तेज़ी से रेसिप्रोकेटिंग मोशन करने की वजह से वाइब्रेशंस आते हैं। ये वाइब्रेशंस की वजह से होता क्या है, सरफेस पर बैठे हुए जो मॉलिक्यूल्स हैं ये ज़्यादा देर तक यहाँ पर बैठ नहीं पाते हैं। अल्टीमेटली पिस्टन से ही तो इनका टेम्परेचर बढ़ रहा है। अगर पिस्टन इनको धक्का मार मार के उठाते रहेंगे, चलो चलो उठो, आगे बढ़ो आगे बढ़ो, दूसरे आ रहे हैं दूसरे आ रहे हैं, तो होगा क्या, यहाँ पर फ्यूल और एयर जो है ये रेगुलरली मिक्स होता रहेगा। अगर मिक्स होता रहेगा कि मान लो ये बैठे थे, टेम्परेचर बढ़वा रहे थे अपना, बढ़ाओ आराम से डेढ़ सौ, दो सौ, दो सौ पचास कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। अब पिस्टन आया, पिस्टन ने धक्का मार दिया वाइब्रेशन की वजह से, निकल लो भाई यहाँ से, कोई दूसरे आके बैठेंगे, बिकॉज ऑफ वाइब्रेशंस एक जगह पर फ्यूल बैठ ही नहीं पाएगा। आपको अगर किसी ऐसी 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 बेंच पर बिठा दिया जाए जो बेंच हिल रही है, तो आप भी तो एक जगह पर स्टैटिक बैठ नहीं पाओगे, बेंच में इधर उधर होते रहोगे। एक ऐसे बेड पर लिटा दिया जाए जो बेड ऐसे हिल रहा है, वाइब्रेट कर रहा है, तो एक जगह पर लेटे रहोगे क्या? पर भाई पूरे बेड में इधर से उधर इधर से उधर आपका बॉडी का जो पोजीशन है वो चेंज होता रहेगा। सिमिलरली फ्यूल के साथ भी यही होता है। तो ये पिस्टन से टेम्परेचर उठा ही रहे होते हैं, हीट उठा ही रहे होते हैं, टेम्परेचर को बढ़ा ही रहे होते हैं, पिस्टन इनको धक्का मार के आगे बढ़ा देता है, कहता है चलते रहो भाई आगे, चलते रहो भाई आगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। टर्बुलेंस है, वाइब्रेशंस है, जिसकी वजह से क्या होगा, यहाँ पर जो टेम्परेचर गेन हो सकता था उतना टेम्परेचर गेन नहीं हो पाता है, और टेम्परेचर अगर गेन नहीं हो पा रहा है तो नॉकिंग की टेंडेंसी कम हो जाएगी।
तो हमेशा ध्यान रखियो, जब भी कभी गाड़ी में स्पीड बढ़ा देते हैं आप, SI engine की बात कर रही हूँ, मतलब पेट्रोल गाड़ियों की बात चल रही है यहाँ पर, ठीक है, जब भी कभी आप स्पीड बढ़ा देते हो तो टर्बुलेंस की वजह से, ठीक है ना, reduce the tendency of knocking. Turbulence क्या करता है, टेंडेंसी ऑफ नॉकिंग को रिड्यूस कर देता है, स्पीड की वजह से नॉकिंग घट जाती है, ठीक है। अब एक चीज और समझने की कोशिश करिए, मान लीजिए बात करते हैं डायमेंशंस की, तो दो तरीके से आप engine के डायमेंशन बढ़ा सकते हो, या तो इसकी लेंथ बढ़ा दो, स्ट्रोक लेंथ बढ़ा दो, या तो ऐसा हो सकता है आप इसका डायमीटर बढ़ा दो। आ रही है बात समझ में? दोनों दोनों के केस में आप देख सकते हो, यहाँ डायमीटर बढ़ाया गया है, यहाँ लेंथ बढ़ाया गया है। आप मुझे बताओ लेंथ बढ़ाने पर आपको क्या लगता है, नॉकिंग बढ़ेगी कि घटेगी? अगर मैं engine के स्ट्रोक लेंथ को बहुत ज्यादा बढ़ा दूं, मतलब टीडीसी से बीडीसी ट्रैवल करने का जो रास्ता है, जो लेंथ है, वो बढ़ा दिया मैंने, ज्यादा कर दिया, अब बताइए नॉकिंग आपको क्या लगता है, बढ़ जाएगी कि घट जाएगी? देखते हैं जरा, बढ़ेगी? कोई रीजन बता सकते हो क्या कि क्यों बढ़ेगी, कैसे बढ़ जाएगी, क्यों आपने ऐसा बोला? डिक्रीज होगी, बहुत ही बढ़िया प्रशांत सिंह जी। इंक्रीज होगी ऋतिक, बढ़िया जबरदस्त। मगर कोई रीजन नहीं बता रहा है, मतलब मजा तो तभी है जब तुम इसका रीजन दे दो, प्रैक्टिकली बता दो मेरे को कि डिक्रीज होगी मैम, लिख के ले लो और ये रीजन है, तो मजा आ जाएगी। प्रेशर डिक्रीज हो रही है, ठीक है भाई, ठीक है भाई। रेडिएशन, ठीक है भाई। देखो जरा क्या होगा, ध्यान से समझो। अगर यहां पर जो फ्लेम फ्रंट बन रही है, अगर ये बहुत तेजी से पिस्टन की सतह तक पहुंच जाए, तो पिस्टन की सतह पर बैठे हुए जो फ्यूल के पार्टिकल्स हैं वो कभी भी ऑटो इग्नाइट नहीं कर पाएंगे। अब आपने क्या कर दिया, लेंथ को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया। लेंथ को अगर बहुत ज्यादा बना बढ़ा दोगे तो बहुत सारी फ्लेम फ्रंट्स बनेंगी और ये फ्लेम फ्रंट्स बहुत दूर तक ट्रैवल करेंगी। बहुत दूर तक फ्लेम फ्रंट्स के ट्रैवल करने की वजह से क्या होगा, यहां पर बैठे हुए जो फ्यूल के पार्टिकल्स हैं इनको खूब टाइम मिलने वाला है, खूब टाइम मिलने वाला है, ये खूब टाइम लेंगे अपने टेम्परेचर को इंक्रीज करने के लिए। तो हमेशा ध्यान रखो, अगर आपने यहां पर लेंथ को बढ़ाया तो नॉकिंग टेंडेंसी बढ़ जाएगी।
नॉकिंग टेंडेंसी बढ़ जाएगी। फ्यूल एयर का जो मिक्सचर है वो बहुत सारी फ्लेम फ्रंट्स आराम से ट्रैवलिंग चल रही है, यहाँ पर मॉलिक्यूल्स बैठे हैं, अच्छा ठीक है चल लो कोई दिक्कत नहीं है, हम भी अपने टेम्परेचर को बढ़ा ही रहे हैं। आ रही बात समझ में? ऐसी सिचुएशन बनने वाली। यहाँ पर देखो डायमीटर बढ़ाया है तो फ्लेम फ्रंट्स बनी, मगर इनका जो ट्रैवलिंग है वो तो लेंथ के अलोंग है ना, तो यहाँ पर नॉकिंग टेंडेंसी आपको कम दिखेगी, क्योंकि यहाँ पर जो बैठे होंगे इनको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, ऊपर से जो फ्लेम फ्रंट्स आ रही है वो एकदम झमाझम तरीके से तुरंत पहुंच जाएगी जहां उसको पहुंचना है। ठीक है, तो हमेशा याद रखियो increasing dimension of the cylinder, अगर आप साइज को बढ़ाओगे more pressure waves will travel, ज्यादा प्रेशर वेव्स ट्रैवल करेंगी, टेम्परेचर क्या होगा, बढ़ेगा, नॉकिंग भी बढ़ेगी। ठीक है, लेंथ ऑफ द सिलेंडर कम होगी तो टेंडेंसी ऑफ नॉकिंग कम होगी। Primary flame front travel larger distance, tendency of knocking will increase. अगर जो फ्लेम फ्रंट है प्राइमरी वाली, अगर वो बहुत ज्यादा डिस्टेंस को ट्रैवल करेगी तो नॉकिंग टेंडेंसी इंक्रीज हो जाएगी, जिसके कारण से एल बाई टी का जो एल बाई डी का जो रेशियो है वो जनरली वन रखते हैं, या तो स्क्वायर engine यूज करते हैं या तो एल बाई टी वन से कम ही होता है। मतलब डायमीटर और लेंथ का अगर आप रेशियो देखोगे तो लेंथ हमेशा कम होती है, डायमीटर को हमेशा हम जनरली ज़्यादा रखते हैं to increase the cubic capacity. CC सुना है ना, 800 सीसी गाड़ी है मारुति, 800 800 सीसी क्या है, that is the size of the engine. Clear हो गया? जल्दी से मुझे बताइए कि कैसे डायमेंशंस के टर्म में आपको यहाँ पर चेंजेस देखने को मिलेंगे। ठीक है, अब बात आती है एडवांस स्पार्किंग। एडवांस स्पार्किंग का मतलब क्या है, पहले आप 160 डिग्री पे स्पार्क दे रहे थे, मान लो आपका मन हो गया, आपने कहा कि पहले दे देंगे 155 डिग्री पर ही स्पार्क दे देंगे। पहले क्या कर रहे थे, 160 नॉर्मल में 160 डिग्री पर, बीडीसी के बाद आपने क्या करा, स्पार्क दिया, मगर एडवांसिंग करने के चक्कर में आपने और पहले स्पार्क दे दिया, तो क्या होगा? अगर आपने और पहले स्पार्क दे दिया तो क्या होगा? बहुत ही बढ़िया, पहले स्पार्क दे दिया तो क्या होगा, सोच के बताइए इसके बारे में। देखो अगर आपने पहले स्पार्क दे दिया तो पहले से ही फ्यूल जलने लगा, पिस्टन टीडी बीडीसी से टीडीसी जा ही रहा है, अभी टीडीसी पहुंचा नहीं है, उसके बाद कंबशन करेगा, फिर एक्सपेंशन करेगा, तो क्लियरली दिख रहा है कि एडवांस स्पार्किंग की वजह से फ्यूल बहुत पहले से जलने लगेगा। अगर फ्यूल बहुत पहले से जलने लगा तो पिस्टन की सतह पर बैठे हुए जो फ्यूल के पार्टिकल्स हैं उनको बहुत पहले से ही रेडिएशन की वजह से, प्रेशर वेव्स की वजह से टेम्परेचर मिलने लगेगा, हीट मिलने लगेगी। तो एडवांस स्पार्किंग अगर आप SI engine के केस में करोगे तो क्या होने वाला है, टेंडेंसी ऑफ नॉकिंग आपकी बढ़ जाएगी, क्योंकि पहले से ही प्रोसीजर चालू कर दिया ना, पहले से ही टेम्परेचर बढ़ रहा है, पहले से ही हीट का ट्रांसफर हो रहा है, पहले से ही फ्यूल के पार्टिकल्स जो हैं वो हीट को एब्जॉर्ब करते जा रहे हैं, ठीक है ना। तो आपको ये समस्या आने वाली है। एडवांस स्पार्किंग जो है वो हमेशा क्या करेगी, नॉकिंग की टेंडेंसी को बढ़ा देगी। एडवांस स्पार्किंग हमेशा क्या करेगी, नॉकिंग की टेंडेंसी को बढ़ा देगी, ठीक है। अब बात करते हैं लोकेशन ऑफ एग्जॉस्ट वॉल्व। दो, दो सिनारियो दे रही हूँ, ठीक है। जनरली जब हम आपको पढ़ा रहे थे तो हम आपसे बोल रहे थे कि बेटा ये स्पार्क प्लग लगा हुआ है और यहाँ पर क्या लगा हुआ है, यहाँ पर क्या लगा है, एग्जॉस्ट वॉल्व लगा है। एग्जॉस्ट वॉल्व का भी टेम्परेचर मैंने बताया था खूब हाई हो जाता है, है कि नहीं, खूब हाई हो जाता है। तो ये एग्जॉस्ट वॉल्व है और ये क्या है, स्पार्क प्लग है, स्पार्क प्लग है, ठीक है। एक और सिनेरियो दे रहे हैं, एक बच्चे ने मुझे आके बोला कि मैम हमेशा आप स्पार्क प्लग को एग्जॉस्ट वॉल्व के बगा-, बगल में ही क्यों लगा रहे हो, मुझे नहीं लगाना, मुझे एक ऐसा engine बनाना है यहाँ पर कहीं पर स्पार्क प्लग हो और यहाँ पर कहीं पर दूरी पर एग्जॉस्ट वॉल्व आपको देखने को मिले। Why this is not possible, why this is possible? आ रही बात समझ में? क्या बोला गया कि भाई कोई मैंडेटरी थोड़ी ना है, मैं नहीं लगाऊंगा, मेरा मन नहीं है एकदम बगल में ही स्पार्क प्लग लगाने का, मैंने दूरी बना दी। अब बताओ क्या समस्या है इसमें? समस्या सुनिए, जहां जहां पर टेम्परेचर काफी हाई है वहां वहां पर क्या होने वाला है, हॉट स्पॉट्स बनने वाले हैं। हॉट स्पॉट्स का मतलब होता है वो स्पॉट्स जहां पर टेम्परेचर काफी एक्सेसिव होगा। तो एक तो स्पार्क प्लग के पास, क्यों? क्योंकि स्पार्क प्लग के पास क्या हो रहा है, कंबशन का प्रोसेस हो रहा है, यहां से फ्लेम फ्रंट्स बन रही हैं, ठीक है, फ्लेम फ्रंट्स बन रही हैं। दूसरी समस्या क्या आएगी, एग्जॉस्ट वॉल से एग्जॉस्ट गैसेस पास होती हैं, इनका टेम्परेचर भी एकदम चरम पर होता है, इनका टेम्परेचर भी खूब हाई हो जाता है। तभी तो हमने यहाँ पर कोबाल्ट बेस्ड एलॉय की कोटिंग करी थी ताकि खराब ना हो एग्जॉस्ट वॉल। तो अगर हमने दूरी बना दी तो क्या हम कह सकते हैं कि यहाँ पर भी तो फ्यूल पार्टिकल्स बैठे ही होंगे, फिर वो इससे टेम्परेचर लेके बर्न हो जाएंगे और इधर से फ्लेम फ्रंट बनना शुरू हो जाएगी। तो जहां पर दो फ्लेम फ्रंट मीट करेंगे नॉकिंग की टेंडेंसी हो जाएगी। इस समस्या का समाधान क्या है? इस समस्या का एक ही समाधान है कि मैम एग्जॉस्ट वॉल का टेम्परेचर तो हाई हो गई, बेहतरी इसी में है कि स्पार्क प्लग और एग्जॉस्ट वॉल को करीब ले आओ। अगर आप करीब ले आओगे, एक साथ कर दोगे, तो यहां से भी जो फ्यूल जलेगा और यहां से जो फ्यूल जल रहा है वो एक साथ एक सिंगल फ्लेम फ्रंट बना लेंगे, या अलग-अलग दो फ्लेम फ्रंट ट्रैवल नहीं करेंगे। To reduce the tendency of knocking. Excellent Arun. We need to place the spark plug near the exhaust valve. यही कारण है कि ये वाला कॉम्बिनेशन ज्यादा प्रेफरेबल है इंस्टेड ऑफ दिस कॉम्बिनेशन। आई बात समझ में? Very good evening.
engineering मैकेनिक्स, पहले थर्मल तो सीखो, थर्मल बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, बस आपको सही दिशा में सीखने की जरूरत है, ठीक है। तो एडवांस स्पार्किंग करोगे नॉकिंग टेंडेंसी बढ़ेगी। अगर आप स्पार्क प्लग और एग्जॉस्ट वॉल में दूरी ले आओगे, डिस्टेंस बढ़ा दोगे, तो भी नॉकिंग की टेंडेंसी आपकी बढ़ने वाली है, नॉकिंग की टेंडेंसी इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। नॉकिंग इंक्रीज यहाँ नहीं होगी क्योंकि यहाँ पर ये देखो, यहाँ पर तो कंबशन चल ही रहा है ना, तो वो स्पार्क प्लग वाला भी, ये जो एग्जॉस्ट वॉल वाला जो टेम्परेचर है वो इसी के साथ संयोग बना के एक सिंगल फ्लेम फ्रंट, बस हम चाहते हैं कि फ्लेम फ्रंट ओनली नीचे की तरफ ट्रैवल करे, ऐसा ना हो कि ऊपर से कोई बन जाए या साइड से कोई बन जाए, ये सारी चीजें नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो हमने यहाँ पर क्या सीखा, हमने सीखा location of exhaust valve to reduce the tendency of knocking. अगर हमें टेंडेंसी ऑफ नॉकिंग को रिड्यूस करना है तो स्पार्क प्लग को एग्जॉस्ट वॉल के नजदीक प्लेस करिए, वरना ये वाली समस्या आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। और ये वाली समस्या आप देख सकते हो कि दोनों मिलके फिर कंबाइंड इफेक्ट जनरेट करेंगे। मैंने एग्जाम्पल के तौर पर लिख लिया था कि मान लो यहाँ पर 350 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर हो गया, ठीक है, और मान लो इस पर ये फ्यूल आपके बर्न होंगे, और अगर यहाँ पर एग्जॉस्ट वाल का टेम्परेचर 700 है तो आराम से यहाँ पर जो फ्यूल होगा वो 350 पर पहुंच के ऑटो इग्नाइट कर जाएगा। ऐसे ही यहाँ पर कर लोगे तो दोनों साथ में फ्लेम फ्रंट्स बनाएंगे, ठीक है। तो हमेशा स्पार्क प्लग और इसी के साथ साथ क्या करना है, अब ये रफ वाला सारा काम हटा देते हैं और आपके लिए प्यारे प्यारे नोट्स जो हैं वो मैं यहाँ पर आपको दिखा देती हूँ। तो ये पूरा प्रोसीजर था SI engine में कंबशन का। आपको कोई सवाल है तो पूछिए, कोई प्रॉब्लम है तो पूछिए, फिर हम चलेंगे CI engine के डिस्कशन की तरफ। वो भी बहुत बहुत ही ब्यूटीफुल कंसेप्ट है, बहुत मजा आएगी आपको, ठीक है। तो हमने यहाँ पर क्या क्या चीजें सीख ली हैं फटाफट आपको बताती हूँ। सबसे पहले स्पार्क प्लग इनिशिएट करेगा कंबशन को। फ्लेम फ्रंट क्या है भैया, जहां आग लगी है वहीं पर फ्लेम फ्रंट बनेगा। फ्लेम ट्रैवलिंग का मतलब क्या है, फ्लेम फ्रंट आगे बढ़ता जाएगा, प्रोपेगेट होता जाएगा, जिसे हम फ्लेम ट्रैवलिंग या फ्लेम प्रोपेगेशन बोलेंगे, ठीक है। हेलो भाई अनिरुद्ध ठाकुर जी, ठीक है। तो आपको दिखाया कि फेज वन जो है 160 से शुरू हुआ, 100 कहाँ तक चला, 70 तक। फिर फेज टू 170 से 187 तक चला, फिर 187 से लेकर 200 डिग्री तक आपका आफ्टर बर्निंग वाला फेज चला है। कैसे फ्लेम फ्रंट्स बनते हैं, कौन से प्रोसेस की बात हो रही है, किस तरीके से प्रेशर और क्रैंक एंगल डायग्राम बनता है, सारी चीजें हमने डिस्कस कर ली हैं। Phase one, phase two, phase three को एकदम डिटेल में, मतलब एकदम सुपर डिटेल में लिख के दिया है, आपको कुछ नहीं लिखना है, बस इसी को ही लिख लेना है। इसको पढ़ाते समय मैंने इसकी हिंदी का भी पूरा कन्वर्जन आपके साथ डिस्कस कर लिया, ठीक है। फिर नॉकिंग को डिस्कस करा कि भाई यहाँ वाले फ्यूल पार्टिकल अगर ऑटो इग्नाइट हो गए तो फ्लेम जो है वो इधर से भी बनना शुरू हो जाएंगी, तो ये हमारा डायग्राम हो गया। अब फ्लेम आप देख पा रहे होगे कुछ इधर से भी बनेंगी, इधर से भी फ्लेम फ्रंट बनेंगे, तो कहीं पर ऐसा मिलेगा कि डबल एनर्जी आपकी प्रोड्यूस हो जाएगी, उसी को ही नॉकिंग बोलेंगे। फिर उसके बाद कॉजेज हो गए, जैसे कंप्रेशन रेशियो बढ़ाओगे नॉकिंग बढ़ेगी, घटाओगे नॉकिंग घटेगी, इनलेट टेम्परेचर बढ़ाओगे नॉकिंग बढ़ेगी, घटाओगे नॉकिंग घटेगी, एग्जिट इनलेट प्रेशर बढ़ाओगे नॉकिंग बढ़ेगी, घटाओगे नॉकिंग घटेगी, लोड बढ़ाओगे नॉकिंग बढ़ेगी, लोड घटाओगे नॉकिंग घटेगी, ठीक है। इसी के साथ मैंने आपसे डिस्कस करा लेंथ बढ़ाओगे तो नॉकिंग बढ़ेगी, लेंथ घटाओगे तो नॉकिंग घटेगी। इसी के साथ साथ हमने डिस्कस करा अगर एडवांस स्पार्क करोगे तो नॉकिंग बढ़ेगी, नहीं करोगे तो नॉकिंग घटेगी। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं एग्जॉस्ट वॉल की लोकेशन स्पार्क प्लग के साथ। बढ़ाओगे डिस्टेंस तो नॉकिंग बढ़ेगी, घटाओगे डिस्टेंस तो नॉकिंग के चांसेस घटने वाले हैं, ठीक है। क्लियर है सारी चीजें? Can we go for the combustion in CI engine? Buffering हो रहा है? अरे भाई ऐसी बातें मत करिए, कोई बफरिंग नहीं है, मैं भी सेशन देखती रहती हूँ, सामने चल रहा है डिस्प्ले पे, ठीक है। कंप्रेशन रेशियो कितना होता है पहले ही मैं आपको बता चुकी हूँ, छह से दस एसआई में लेते हैं, और यहाँ पर आपको दिख भी गया होगा कि क्यों ले रहे हैं, हम नहीं ले सकते ज्यादा। अच्छा एक चीज और दिख गई होगी, एक सवाल मैंने आपसे पूछा था कि si engine में पेट्रोल ही क्यों यूज कर रहे हैं, आ रही बात समझ में? क्योंकि पेट्रोल का ऑटो इग्निशन टेम्परेचर हाई है। आप si engine में कौन सा फ्यूल प्रेफर करोगे? si engine में अगर मैं डीजल डाल दूं, मान लो डीजल डाल दिया, तो क्या होगा? डीजल को तो ऑटो इग्निशन टेम्परेचर 210 डिग्री सेंटीग्रेड है, है कि नहीं? 210 डिग्री सेंटीग्रेड है, तो वहां क्या करोगे? फिर तो तुरंत ही नॉकिंग होगी। इसी वजह से ऐसा फ्यूल si engine का में इस्तेमाल होगा जिसका ऑटो इग्निशन टेम्परेचर काफी हाई हो, जैसे कि पेट्रोल। अच्छा आपने देखा होगा आजकल सीएनजी वाली गाड़ियां आने लगी हैं, तो पेट्रोल गाड़ियों में ही सीएनजी लगाई जाती है, डीजल गाड़ियों में सीएनजी नहीं लगी होती है। पेट्रोल गाड़ी के साथ आपको सीएनजी का कॉम्बिनेशन मिलता है, क्योंकि सीएनजी का भी ऑटो इग्निशन टेम्परेचर काफी हाई होता है, तो पेट्रोल के साथ ही उसका कॉम्बिनेशन बिठाला जाता है, ठीक है। चलो let's start discussing about the combustion in CI engine. अच्छा एक चीज आपको पता है, अब स्पार्क प्लग नहीं होगा तो मैम फिर क्या होगा? अब सिर्फ कंप्रेस्ड एयर होगी, उसके ऊपर आप क्या करने वाले हो? छिड़काव करने वाले हो, ठीक है। किसका करने वाले हो छिड़काव? फ्यूल का। देखो जरा ध्यान से, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक एक और डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। अब क्या होगा, आपके पास ये पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट है, ठीक है। अब यहां पर आपका स्पार्क प्लग की जगह क्या लगा होगा? Fuel injector, fuel fuel injector. अब स्पार्क प्लस स्पार्क प्लग नहीं होगा, ठीक है। इसी के साथ साथ आपको पता है कि यहां पर मात्र एयर बैठी होगी। मैंने एयर को व्हाइट पार्टिकल से बनाया था और फ्यूल को ग्रीन पार्टिकल से बनाया था, तो अब मैं यहां पर ग्रीन पार्टिकल के फ्यूल्स नहीं बनाऊंगी, ओनली एयर इज प्रेजेंट. ये एयर को हमने क्या करा दिया है? कंप्रेस करा दिया है। कंप्रेस कराने के बाद एयर का टेम्परेचर कितना होना चाहिए? मैम जो भी फ्यूल इस्तेमाल कर रहे हो उसके ऑटो इग्निशन टेम्परेचर से तो ज्यादा ही होना चाहिए।
मैम जो भी फ्यूल इस्तेमाल कर रहे हो उस फ्यूल के ऑटो इग्निशन से ज्यादा होना चाहिए। डिटेल में है बेटा, ये रिवीजन लग रहा है तुमको, अभी हम रिवीजन कराते तो सब लिख के बढ़ जाते। एक घंटे से सिर्फ कंबशन, एक घंटा बीस मिनट मैंने सिर्फ आपको SI engine का कंबशन सिखाया, कह रहे हो मतलब बेइज्जती कर देते हो एकदम, क्या ही बात है। एकदम डिटेल में चल रहा है, आप जाके S I C I combustion के क्वेश्चन सॉल्व करना, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन लग जाएंगे, कोई दिक्कत आने नहीं वाली है, ठीक है। अब सुनो मेरी बात, CI engine की बात कर रहे हैं। कंप्रेशन जब भी हम कभी एयर का कराएंगे तो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर चाहिए। अच्छा, ज़्यादा टेम्परेचर चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, टी टू ज़्यादा चाहिए, टी टू ज़्यादा चाहिए तो कंप्रेशन रेशियो ज़्यादा चाहिए। आ रही बात समझ में कि नहीं? कंप्रेशन रेशियो ज़्यादा नहीं करोगे तो final temperature, after compression temperature कैसे बढ़ाओगे बताइए। अब यूज होने लगा है ना प्रशांत जी, अभी फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम जब समझाऊंगी तो सब पढ़ाऊंगी, मगर आपको सिर्फ अभी कार्बोरेटर के बारे में ध्यान रखना है, ठीक है। <laughs> आगे बात समझ में? फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम पूरा डिस्कस करेंगे, जिसमें हम कार्बोरेटर की बात डिस्कस करेंगे, फिर एमपीएफआई भी डिस्कस करेंगे, multi point fuel injector system, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि SI engine में फ्यूल इंजेक्टर इस्तेमाल नहीं होता, मगर आज होता है ना। हम तो बाबा आदम के जमाने के हैं, हमारा सिलेबस भी बाबा, बाबा आदम के जमाने का, तो वही तो पढ़ोगे आप। लेटेस्ट करंट टेक्नोलॉजी नहीं पढ़ सकते, करंट टेक्नोलॉजी पढ़ोगे तो एग्जाम नहीं निकलेगा। इसी वजह से तो mechanical में समस्या है, सिलेबस आउटडेटेड है। हम पढ़ते हैं कार्बोरेटर, वहाँ चल रहा है एमपीएफआई, इवन और अपडेटेड वर्जन्स आ चुके हैं, वो सब हमारे सिलेबस में है ही नहीं, तो हम बात भी नहीं करेंगे, ठीक है। तो क्रोनोलॉजी को थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए। आपने क्या करा, एयर को कंप्रेस करा, कंप्रेस करके एयर के टेम्परेचर को बढ़ाया, और एयर का टेम्परेचर जो है वो फ्यूल के ऑटो इग्निशन टेम्परेचर से ज़्यादा नहीं होगा। तो फ्यूल कैसे ऑटो इग्निशन पर पहुंचेगा और फ्यूल कैसे बर्न होगा, है कि नहीं? फ्यूल कैसे ऑटो इग्निशन पर पहुंचेगा, फ्यूल कैसे बर्न होगा? क्या कोई फ्यूल इंजेक्टर है यहाँ पर? नहीं, सॉरी, क्या कोई स्पार्क प्लग है यहाँ पर? नहीं मैम, कोई स्पार्क प्लग नहीं है। इसका मतलब है कि CI engine का प्रोसेस ही यही है कि फ्यूल खुद एयर के पास आएगा, एयर से हीट लेगा, अपने टेम्परेचर को बढ़ाएगा, ऑटो इग्निशन तक पहुंचेगा और फिर बर्न होगा। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर हमें एयर का टेम्परेचर ज़्यादा से ज़्यादा रखना है, ताकि जब हम इस पे फ्यूल को स्प्रे करें इस तरीके से, ताकि हम बेटा जब इस पे फ्यूल को स्प्रे करें तो फ्यूल ऑटो इग्निशन तक तुरंत के तुरंत पहुंच जाए, जिसकी वजह से हमें क्या करना पड़ता है, एयर के टेम्परेचर को बढ़ाना पड़ता है। टेम्परेचर ज़्यादा चाहिए तो कंप्रेशन रेशियो भी बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि कंप्रेशन रेशियो है क्या, T T two by T one is equal to the V one by V two की whole power gamma minus one, तो ये हो जाएगा आर की power gamma minus one. T two is equal to the T one R की पावर गामा माइनस वन। ये तो एम्बिएंट की कंडीशन है, इससे तो आप कुछ खिलवाड़ कर नहीं सकते। अगर आपको टी टू बढ़ाना है तो भैया जी कंप्रेशन रेशियो बढ़ाइए, इसीलिए diesel engine में कंप्रेशन रेशियो ज्यादा होता है, ठीक है। <laughs> बुक रीड कर रहे हैं, उनको भी हमारे सेशन में लिया और सब सिखा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको समझ आ रहा होगा कि कंप्रेशन रेशियो बढ़ाना पड़ेगा, क्लियर सी बात है, कंप्रेशन रेशियो इसी वजह से diesel engine में ज्यादा होता है, ठीक है, बात समझ आ गई। दूसरी चीज ये समझ आ गई कि एक स्प्रे निकलने वाला है, एक स्प्रे निकलने वाला है। प्रोसेस को थोड़ा सा फील करो। अगर कोई फ्यूल खुद से बर्न होगा, फ्यूल तो क्या है, हाइड्रोकार्बन से, अगली क्लास में डिस्कस करेंगे फ्यूल के बारे में भी, टेंशन नहीं लेने का। तो होता क्या है, ये पहले हीट जो लेते हैं, एनर्जी जो लेते हैं, अपने इस बॉन्ड को ब्रेक करते हैं। जब ये बॉन्ड ब्रेक होगा, जब ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो आपके पास जो भी फ्यूल है, CI engine में जनरली कौन सा फ्यूल यूज कर रहे हैं, डीजल। जो डीजल है वो जो लिक्विड फॉर्म में डीजल आपको दिख रहा है, आप उसके बॉन्ड को ब्रेक करोगे, वो वेपराइज होगा, अपने ऑटो इग्निशन टेम्परेचर पर पहुंचेगा, फिर बर्न होगा। तो आपको समझ आ रहा है कि SI engine में तो spark plug breaking the bond, spark plug bond को ब्रेक कर रहा था। वो जो एक छोटी सी चिंगारी थी वो क्यों दी थी? ताकि उसकी विसिनिटी में जो पार्टिकल बैठे हैं, उसके नियर जो पार्टिकल बैठे हैं, उनके बॉन्ड्स ब्रेक हो जाएं, वो जलने लगे, वो जलने लगे, उनसे जो हीट बनेगी फिर हम बाकी सब जला लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। But energy provided by the high temperature air present in the cylinder, यहां पर जो भी करता धरता है वो मात्र एयर है, एयर ही हीट देगी फ्यूल को, एयर ही फ्यूल के बॉन्ड को ब्रेक करेगी, एयर का ही टेम्परेचर जो होगा वो फ्यूल को मिलके वो उसके ऑटो इग्निशन पर पहुंचेगा और सेल्फ इग्निशन यहां पर शुरू हो जाएगा, ठीक है। टेम्परेचर 180 डिग्री सेंटीग्रेड तक आपका चला जाता है। इसी वजह से आपने एक चीज और ऑब्जर्व करी होगी कि SI engine में हमने यहां पर फ्यूल पार्टिकल माने थे कि यहां पर फ्यूल पार्टिकल बर्न हुए हैं, याद आया? सिलेंडर की दीवारों पर नहीं माने, क्योंकि दीवारों से कभी भी नॉकिंग होगी नहीं। क्यों नहीं होगी? क्योंकि यहाँ पर पूरा कूलिंग सिस्टम लगा है जो सिलेंडर की वॉल्स का टेम्परेचर 180-200 से ज़्यादा जाने ही नहीं देता। इस वजह से हमेशा जो नॉकिंग है वो या तो आपको एग्जॉस्ट वॉल से देखने को मिलेगी, मतलब जो सेकंड फ्लेम फ्लेम फ्रंट है, या तो पिस्टन की सतह पर देखने को मिलेगी, दीवारों से नहीं होगा क्योंकि वहां पूरा कूलिंग सिस्टम लगा है, ठीक है। देखो जरा ध्यान से, फ्यूल के बॉन्ड्स ब्रेक होंगे और ये बॉन्ड कौन ब्रेक करने वाला है, सिलेंडर ब्रेक करने वाला है। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा फ्यूल कैसे इंजेक्ट होता है उसको समझाने की कोशिश करती हूँ, ठीक है। तो आपको देखने को मिलेगा कि भाई हमारे पास क्या है, गाड़ी में फ्यूल टैंक है।
फ्यूल टैंक से जो फ्यूल आता है वो किसमें जाता है बेटा? फिल्टर में। यहाँ पर फिल्टर होगा, फिल्टर क्या करेगा? फिल्टर से होके वो किसमें जाने वाला है बेटा? पंप में जाने वाला है। किसमें जाएगा बेटा? पंप में जाएगा, ठीक है। तो ये पंप में चला गया, पंप इसको क्या करेगा? पंप कर देगा आगे, इसके प्रेशर को बढ़ा देगा, ठीक है ना। फिर ये किसमें चला गया? एक और फिल्टर में चला गया। फिल्टर में जाने के बाद ये इंजेक्टर में जाएगा, और जब ये इंजेक्टर से पास होगा तो इसका जो प्रेशर होने वाला है वो काफ़ी हाई हो जाता है। इसका प्रेशर हम यहाँ पर ध्यान से देखो, जो फ्यूल हम सिलेंडर के अंदर भेज रहे हैं उसका टेम्परेचर 300 से लेकर 600 बार तक होता है। 300 से लेकर 600 बार तक प्रेशर पर फ्यूल को हम लोग कंबशन चैम्बर के अंदर पहुंचा रहे हैं। बताओ इतना हाई प्रेशर क्यों रखा, रीजन क्या है? इतना हाई प्रेशर क्यों रखा? फ्यूल इंजेक्टर से जो फ्यूल निकल रहा है इतना हाई प्रेशर क्यों रखा? 300 से लेकर 600 बार तक इसके प्रेशर को हम लोग खींच के लेके गए, इतना हाई प्रेशर क्यों है? रीजन बताइए, इतना हाई प्रेशर क्यों है, क्यों है, क्यों है इतना हाई प्रेशर? आंसर करिए। और यहां पर फ्यूल इंजेक्टर से जो फ्यूल निकल रहा है ना, तो जो होल बना के रखा है आपने, ये होल जो है ड्रिल करते हो आप लेजर मशीन से, और इसका जो डायमीटर होता है 0.01 सेंटीमीटर के आसपास देखने को मिलता है। और यहाँ से जो फ्यूल निकल रहा है, आप अपना जवाब दो, आप अपना जवाब देने पे ध्यान दो। मैं यहाँ पर आपको ये जो स्प्रे आ रहा है ना, इस स्प्रे का भी अपना एक एंगल है, ठीक है, दिस इज द एंगल. ये एंगल 10 से 25 डिग्री के बीच में आपको देखने को मिलता है, मतलब जो स्प्रे आ रहा है फ्यूल का वो 10 से 25 डिग्री देखने को मिलता है, ठीक है। ये स्प्रे को भी हम इसी तरीके से बनाते हैं कि दीवारों पर फ्यूल ना जाए, क्योंकि होता क्या है, फ्यूल किससे बना है, हाइड्रोकार्बन से बना है। हाइड्रोकार्बन का मतलब उसमें कार्बन है, तो जिसकी वजह से क्या हो सकता है, कार्बन डिपोजिशन की समस्या देखने को मिलती है, आगे जाके पढ़ेंगे, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखो, इस स्प्रे को भी डिजाइन करा जाता है with the help of diameter, और ये स्पिंडल लगा है, स्पिंडल ऊपर जाएगा, फ्यूल सप्लाई यहाँ से जाएगी, फ्यूल बाहर निकलेगा। मगर ऐसे नहीं बनाएंगे कि फ्यूल इधर से निकला इधर जाके लड़ा, इधर जाके लड़ा, इससे नहीं लड़ना चाहिए। इससे लड़ेगा तो कार्बन डिपोजिशन की समस्या देखने को मिलेगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप फ्यूल के स्प्रे को भी प्रॉपर तरीके से क्या करो बेटा, डिजाइन करो। तो उसकी वजह से क्या करना पड़ेगा, प्रॉपर लेंथ रखनी पड़ेगी, ठीक है, प्रॉपर को प्रॉपर आपको जो स्प्रे एंगल है उसको सेट करना पड़ेगा। एंगल अगर बहुत ज़्यादा कर दिया तो दीवारों पर जाके छिड़काव हो जाएगा फ्यूल का, कार्बन डिपोजिशन वगैरह की समस्या देखने को मिलेगी।
हाँ, शिवेंद्र कुमार, इस बच्चे ने एकदम दिल खुश करने वाला आंसर दिया है कि मैम आप एक चीज समझिए, आप फ्यूल को कब इंजेक्ट करा रहे हो? जब आपने एयर को ऑलरेडी कंप्रेस कर लिया है। वन से टू प्रोसेस कंप्रेशन का था, टू से थ्री प्रोसेस जो है वो आपका क्या है, कंबशन का है। अब एयर जो है वो ऑलरेडी बहुत हाई टेम्परेचर पर बैठी है। आप खुद सोचो, आपके पास कोई गुब्बारा है, गुब्बारे के अंदर एयर भरी है, ठीक है, अगर आप गुब्बारे को खोल दोगे, ओपन कर दोगे, तो इज इट पॉसिबल कि हम बाहर से और एयर उसके अंदर डाल सकें? अनटिल एंड अनलेस हम उसमें और दम ना लगाएं। शुरुआत में जब आप गुब्बारे को फुलाते हो, कम लंग्स आपके दर्द करते हैं, मगर फिर फुलाते जा रहे हो, फुलाते जा रहे हो, फुलाते जा रहे हो, अब प्रेशर अंदर का बढ़ रहा है, अब आपको उससे ज्यादा प्रेशर लगाना पड़ेगा, तब जाके जो फ्यूल है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ ट्रांसफर होगा। तो बहुत ही सिंपल सी बात है, अगर आपको इतने प्रेशर पर, मतलब इसके अंदर का जो प्रेशर होगा वो काफी हाई हो चुका होगा, वो लेट अस कंसिडर पंद्रह बार हो चुका है, बीस बार हो चुका है, तीस बार हो चुका है, तो उससे ज्यादा प्रेशर पर जब तक फ्यूल नहीं होगा तब तक आप फ्यूल इंजेक्टर की मदद से फ्यूल कंबशन चैम्बर के अंदर डाल नहीं पाओगे। अब सवाल ये उठता है कि मैम चलो ठीक है, आपने बोला कि प्रेशर ज्यादा होना चाहिए, अगर इसके अंदर पंद्रह बार प्रेशर है तो हम बीस बार प्रेशर पे डाल देते हैं, चलो ठीक है पचास बार प्रेशर आप ले लेते, सौ ले लेते, मगर ये तीन सौ से छह सौ बार इतना ज्यादा ड्रास्टिक चेंज क्यों ले लिया? एक तो देखो इस बच्चे का क्वेश्चन, इस बच्चे का आंसर बिल्कुल सही है कि भाई हाई प्रेशर है पिस्टन सिलेंडर के अंदर, अगर हमें फ्यूल को पहुंचाना है तो उसका प्रेशर उससे भी ज्यादा हाई करना पड़ेगा, तब फ्यूल जो है high pressure to low pressure की तरफ ट्रांसफर हो पाएगा। एक बात तो ये समझ आ गई। दूसरी बात हमें क्या समझ आई कि भाई अगर प्रेशर ज्यादा करना है तो आप पचास बार कर दो, साठ कर दो, सौ कर दो, मन करे, तीन सौ से छह सौ बार क्यों लेके गए? देखो एक चीज समझने की कोशिश करो कि हमको यहाँ पर जो फ्यूल की सप्लाई करनी है वो एकदम फाइन ड्रॉपलेट्स में करनी है। फाइन ड्रॉपलेट्स में लिक्विड फ्यूल को अगर आप कन्वर्ट करना चाहते हो तो एक प्रोसेस होता है जिसे हम बोलते हैं एटोमाइजेशन। ठीक है, चौदह सितंबर को क्लोज कर देंगे, मतलब आज ग्यारह है, तीन क्लासेस और इसकी करेंगे, खत्म हो जाएगी। ठीक है, तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, एटोमाइजेशन। तो एटोमाइजेशन प्रोसेस परफॉर्म करने के लिए एनर्जी चाहिए, वो एनर्जी हम प्रेशर एनर्जी के फॉर्म में फ्यूल को सप्लाई करते हैं। आगे बात समझ में, वो एनर्जी हम क्या करते हैं, प्रेशर एनर्जी के फॉर्म में फ्यूल को सप्लाई करते हैं। So this is all about high pressure, कि क्यों हम इतना ज्यादा हाई प्रेशर यहां पर रखने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, तो ये पूरा फ्यूल इंजेक्टर का सिस्टम आपको समझ आ गया। प्रेशर हम बहुत ज्यादा हाई कर रहे हैं यहाँ पर, ये आपको समझ आ गया। इसके बाद ये समझ आ गया कि भाई स्प्रे एंगल वगैरह सब डिजाइन करना पड़ेगा, क्योंकि हम नहीं चाहते कि फ्यूल सिलेंडर की वॉल से जाके टकराए और कार्बन डिपोजिशन जैसी समस्या खड़ी करे, तो ये सारी चीजें हम नहीं चाहते हैं। ठीक है, यही चीज मैंने आपको यहाँ पर लिख के भी दे दी है, एक एक शब्द जो मैं आपको समझा रही हूँ उसको एकदम सीक्वेंस में लिख के दिया है, कहानी की तरह आज के नोट्स आप पढ़ सकते हो। देखो मैंने क्या बोला, आफ्टर कंप्रेशन of air, pressure is already very high. Compression of air के बाद प्रेशर ऑलरेडी काफी ज्यादा है। We need to inject fuel in a high pressure air cylinder. हमें क्या करना है, हाई प्रेशर एयर सिलेंडर के अंदर फ्यूल को पुट करने की जरूरत है। To convert fuel liquid phase to vapour phase high pressure is required. मतलब जो लिक्विड में आपके पास मान लो डीजल है, लिक्विड फॉर्म में है, उसको गैसेस फॉर्म में चेंज करने के लिए आपको क्या चाहिए, हाई प्रेशर चाहिए, एनर्जी चाहिए। Fuel injector break the fuel into small droplets known as atomization. Fuel injector क्या करेगा, फ्यूल को स्मॉल ड्रॉपलेट्स में ब्रेक कर देगा, जिसे हम एटोमाइजेशन बोलते हैं। अब to convert the fuel into small droplet, fuel को स्मॉल ड्रॉपलेट में कन्वर्ट करने के लिए कुछ एनर्जी की जरूरत पड़ेगी, एंड इस एनर्जी को हम, ये एनर्जी हम कैसे यूज करेंगे, in terms of pressure energy. ठीक है, ये बात हमको समझ आ गई। अब हम बेहतरीन तरीके से डिस्कस करते हैं फ्यूल के बारे में। ठीक है, तो ये सब तो बाद में आपको दिखा दूंगी मैं, पहले आप रॉ में समझ लो कि मसला क्या है, मामला क्या चल रहा है CI engine में। देखो जरा ध्यान से, यहां पर आपको दिखाती हूं कंबशन कैसे होता है। पहले तो ये समझो कि कंबशन कैसे होता है, फिर उसके बाद आपको समझ आएगा कि नॉकिंग कैसे होती है, है कि नहीं। तो यहां पर मान लो कि हमारे पास क्या है, पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट है। इस पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट की मदद से हमने यहाँ पर फ्यूल इंजेक्टर लगाया है। अब फ्यूल इंजेक्टर की छवि आपके सामने बन चुकी है। और मान लो कि यहाँ से फ्यूल जो है, फ्यूल ग्रीन कलर का ले रहे हैं तो यहाँ पर भी ग्रीन ही ले लेते हैं। इस तरीके से आपको स्प्रे देखने को मिल रहा है फ्यूल का। ठीक है, तो आपने खुद भी ऑब्जर्व करा होगा, जैसे कि आप एक, एक नल खोल दो बहुत ही हल्का सा, तो क्या होता है, एक एक बूंद करके पानी आता है। देखा है कभी ऐसा छोटा सा हल्का सा नल खोल दिया हो, एक बूंद आई फिर दूसरी बूंद आई। इवन मैकेनिक्स में आप ये वाला क्वेश्चन भी करते हो कि एक बूंद आ गई है, अब दूसरी बूंद आने में कितना टाइम लगेगा बताओ। पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? है कि नहीं? ये पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? जल्दी से मुझे बताइए। बफर कर रहा है क्या? बफरिंग हो रही है क्या? ठीक है, होपफुली बफरिंग नहीं हो रही होगी। तो यहां पर आपको क्लियरली दिख रहा है कि भाई टैप अगर हल्का सा खोल दिया तो एक एक ड्रॉपलेट, एक एक ड्रॉपलेट, एक एक ड्रॉपलेट क्या होता है, नल से नीचे आता है। सिमिलर वे में फ्यूल भी फ्यूल इंजेक्टर से आएगा। तो हमने क्या माना कि सबसे पहले जब फ्यूल यहां से चला, ठीक है, तो ये वाली पहली ड्रॉपलेट यहां पहुंची, ठीक है, ये हमारी बेटा क्या हो गई, first droplet of the fuel हो गई। फर्स्ट ड्रॉपलेट मतलब फर्स्ट पैकेट हो गया फ्यूल का। जब ये फ्यूल पार्ट पैकेट अंदर आ जाएगा तो यहाँ पर दूसरा फ्यूल का पैकेट अंदर आएगा। जब ये दूसरा फ्यूल का पैकेट अंदर आ जाएगा तो बेटा ये तीसरा फ्यूल का पैकेट अंदर आने वाला है। तो इस तरीके से हमने क्या करा, तीन पैकेट्स फ्यूल के कंसिडर कर लिए।
This is the first packet, ये हमारा फर्स्ट पैकेट ऑफ फ्यूल है। भैया जी फ्यूल इंजेक्टर से फ्यूल अंदर आ रहा है, सबसे पहले कुछ अमाउंट ऑफ फ्यूल अंदर आएगा, फिर दूसरा आएगा, तीसरा आएगा, चौथा आएगा, पांचवा आएगा। अरे भाई नल से पानी खोल दोगे तो पहले एक बूंद आएगी, फिर दूसरी आएगी, तीसरी आएगी, चौथी आएगी, ऐसे करके आने लगेगा सारा पानी। इसी तरीके से फ्यूल को ऑब्जर्व करोगे तो पहले एक सेट ऑफ पार्टिकल आएगा, फिर ये वाला पिंक वाला मान लो दूसरा सेट ऑफ पार्टिकल है, और फिर ये ग्रीन वाला मान लो तीसरा set of particle. We have three set of particle, first set of particle, second set of particle, third set of particle. ठीक है, अब देखो क्या होगा। इसी के साथ साथ हम लोग क्या करते हैं, यहां पर मोटरिंग कर्व भी बनाते हैं, क्योंकि मोटरिंग कर्व तो दोनों में ही बनेगा। अगर कोई भी फ्यूल नहीं आ रहा है तो सिर्फ कंप्रेशन की वजह से प्रेशर बढ़ेगा और एक्सपेंशन की वजह से प्रेशर घटेगा, तो यहां पर भी आपको इस तरीके से ही मोटरिंग कर्व देखने को मिलने वाला है। मगर अगर मान लो आपका यहां पर कंबशन हो रहा है तो होगा क्या, ध्यान से देखो, यहां से आपने क्या करा है, फ्यूल इंजेक्टर ऑन कर दिया है, ठीक है। ये क्या कौन सी डिग्री है, 180 डिग्री है, और यहां से कहीं से चलेगा, let us consider this is your zero degree. अब पूरा प्रोसीजर समझने की कोशिश करो कि जो CI engine है इसमें बेसिकली कंबशन हो कैसे रहा है, ठीक है, कंबशन हो कैसे रहा है। आप एक चीज ऑब्जर्व करने की यहां पर कोशिश करो कि आपने मान लो फ्यूल इंजेक्टर एक सौ, एक सौ साठ डिग्री सेंटीग्रेड, सेंट, एक सौ साठ डिग्री पर ओपन कर दिया फ्यूल इंजेक्टर, ठीक है, मतलब पिस्टन जो है कंप्रेशन करते हुए बीडीसी से टीडीसी जा ही रहा है। आपने रास्ते में क्या करा, आपने रास्ते में क्या करा, फ्यूल इंजेक्टर को ओपन कर दिया, तो क्या होगा, जल्दी से सोचो क्या होगा। मान लो 160 डिग्री पर आपने यहां पर क्या करा, फ्यूल इंजेक्टर को ओपन कर दिया। जैसे ही ओपन करोगे तो ये पहला वाला सेट ऑफ पार्टिकल कहेगा स्वागत नहीं करोगे हमारा, कहेगा कि नहीं कहेगा, तुरंत सिलेंडर के अंदर आएगा। जैसे ये सिलेंडर के अंदर आएगा, एक मिनट रुकेगा,
एक मिनट मैं आता हूँ वहाँ से। थोड़े थोड़े बीच में रुक रही है क्लास तो मैं आता हूँ।
रुक रही है, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, थोड़ी थोड़ी जो रुक रही है तो अभी ठीक हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। थोड़ी जब मतलब देखने लायक तो है ना, आप देख लो, जो बीच बीच में रुक रही है उसको सही करवा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, 160 डिग्री पर जैसे ही आपने फ्यूल इंजेक्टर ओपन करा, first set of fuel particle नीचे आ गया, ठीक है। बफरिंग हो रही है ना, <clears throat> बहुत ज्यादा बफरिंग है, नहीं समझ आ रहा है, ओहो पूरा सेशन खराब हो जाएगा।
बफरिंग हो रही है, रुक जाइए, थोड़ा थोड़ा वेट कर लीजिए। अब नहीं हो रहा, बहुत हो रही है, इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक और बीच में इंटरनेट, क्या ही बात है। ये आईटी वाले जो है कुछ कर नहीं पा रहे हैं कि नहीं, एक ढंग का इंटरनेट नहीं दे पा रहे हैं हम लोगों को। रिकॉर्डेड देख लेंगे, सही हो गया अभी? अभी सारे लोग एकदम ग्रीन सिग्नल दे दो कि मैम सही हो गया, शुरू कर दो, क्योंकि देखो इसका कंबशन भी समझ लोगे, पूरा कंबशन का प्रोसेस कंप्लीट करके जाओगे, वरना आज की क्लास में जो मिस हो जाएगा फिर वो कल की क्लास में कंटिन्यू नहीं हो पाता है, क्योंकि अगला दूसरा चैप्टर लगा हुआ है। ठीक है, तो मैं शुरू कर देती हूँ, अगर कोई दिक्कत हो तो आप रिकॉर्डेड देख लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, तो मैंने सिंपली आपसे ये बोला कि first set of fuel particle जैसे ही 160 डिग्री पर फ्यूल इंजेक्टर ओपन करोगे, ठीक है, जैसे ही 160 डिग्री पर, दिक्कत है अभी भी, अब हो रहा है, एक बार ग्रीन, हाँ हार्ट बना दो सारे के सारे लोग अगर अब नहीं हो रहा हो, ठीक है, सारे के सारे लोग हार्ट बना दो, ठीक है, हाँ कंटिन्यू तो करेंगे, चलो मैं कंटिन्यू करती हूँ, आई थिंक अभी ठीक हो गया, ठीक है, चलो बहुत ही बढ़िया। तो देखो बेटा जरा ध्यान से, फ्यूल इंजेक्टर ओपन करा, पहला सेट ऑफ फ्यूल पार्टिकल अंदर आ गया है। अब देखो जैसे ही वो अंदर आएगा, सबसे पहले तो आपको लगेगा कि मैम यहां से निकला पहला, पहला सेट ऑफ फ्यूल पार्टिकल यहां से निकला, क्या तुरंत जल जाएगा? नहीं, तुरंत नहीं जलेगा। क्यों? क्योंकि ये जो फ्यूल पार्टिकल आ रहा है बेटा, इसका टेम्परेचर बहुत ज्यादा थोड़ी ना है, बाहरी से तो आ रहा है, बाहरी से तो आ रहा है। तो मान लो कि पहला सेट ऑफ फ्यूल पार्टिकल जो आपने यहां पर कंसिडर करा, यहां से जब फ्यूल निकला तो 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर निकला, <clears throat> 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर निकला। क्या 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर आते ही फ्यूल जल जाएगा? नहीं मैम। अगर हम यहां पर मान लो डीजल का इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि ये CI engine है, तो डीजल का जो ऑटो इग्निशन टेम्परेचर है ये 210 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो सबसे पहले क्या होगा, 160 डिग्री सेंटीग्रेड पर जैसे ही फ्यूल इंजेक्टर बेटा ओपन होगा, सबसे पहले फ्यूल जो है 20 डिग्री से 210 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंचेगा। कंबशन तो दूर की बात है, पहले तो उसको ऑटो इग्निशन टेम्परेचर पर पहुंचना है। तो ये कैसे पॉसिबल होगा? इसके अंदर जो पहले से एयर का टेम्परेचर है, इसके अंदर पहले से जो बेटा एयर भरी हुई है, जिसको हम कंप्रेस करके इसके टेम्परेचर को ऑलरेडी काफी ज्यादा बढ़ा चुके हैं, ये एयर क्या करेगी, फ्यूल को अपनी हीट देना शुरू कर देगी, हीट का ट्रांसफर शुरू कर देगी, और फ्यूल धीमे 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 20 डिग्री से अपनी जर्नी शुरू करेगा, 30 डिग्री, 40 डिग्री, 50 डिग्री, 100 डिग्री, 150, 200, और जैसे ही 210 पर पहुंच जाएगा, now fuel is ready to burn. तो ये जो 20 डिग्री से लेकर ऑटो इग्निशन तक पहुंचने की जो जर्नी है ना, क्या इसमें समय लगेगा? क्या इसमें डिले होगा? हाँ मैम, डिले तो होगा, समय तो लगेगा, ये इंस्टेंट तो कुछ हो नहीं जाएगा, इंस्टेंट नाम की कोई चीज तो होती नहीं है। हीट ट्रांसफर में टाइम लगेगा, टेम्परेचर बढ़ने में टाइम लगेगा, इसको हम लोग बोलते हैं फिजिकल डिले। आई बात समझ में? सबसे पहले आपको क्या देखने को मिलेगा? फिजिकल डिले देखने को मिलने वाला है, ठीक है। प्रेशराइज्ड एयर अपनी हीट फ्यूल को देगी, फ्यूल अपने टेम्परेचर को बढ़ाएगा। 20 डिग्री से लेकर 210 डिग्री तक की जो जर्नी है, that is known as physical delay. इतना टाइम लगेगा ही लगेगा, कोई इलाज नहीं। इसके बाद क्या होगा? इसके बाद क्या होगा? अब फ्यूल क्या है, 210 डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुंच गया है। जैसे ही फ्यूल 210 डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुंचेगा, ये बिल्कुल वैसा ही है कि एक रोटी का टुकड़ा आपने निकाला तो तोड़ने में और सब्जी लगाने में जितना टाइम लगा वो फिजिकल डिले था। अब मुंह में रखोगे तो खाओगे भी तो ना, मुंह में चला गया वो निवाला। अब आपको चबाने का प्रोसेस शुरू हुआ, मतलब चबा के अब उसको खत्म करने का प्रोसेस शुरू हुआ। मतलब क्या है, फ्यूल में भी सेम चीज है, आपने 20 डिग्री से 210 डिग्री फिजिकल डिले करा दिया, अब फ्यूल जलने में भी तो कुछ टाइम लेगा ना, निवाला तुम्हारे मुंह में चला गया, अब खाने में भी तो कुछ टाइम लगेगा। इसी तरीके से फ्यूल के जलने में भी कुछ टाइम लगेगा। केमिकल डिले, केमिकल डिले, ठीक है। तो एक आपको क्या देखने को मिला, फिजिकल डिले, दूसरा मिला chemical delay. Physical delay plus chemical delay मिलके क्या बनाते हैं, इग्निशन डिले बनाते हैं। तो याद रखो, सबसे पहला फेज CI engine में जो आपको देखने को मिलता है उसको हम बोलते हैं इग्निशन डिले। इस इग्निशन डिले में आपको क्या देखने को मिलता है बेटा, इस इग्निशन डिले में आपको क्या देखने को मिलता है, chemical delay plus physical delay, ignition delay. बात समझ आई? 20 डिग्री से 210 डिग्री तक फिजिकल डिले प्लस उसके बाद फ्यूल जलने में जितना टाइम लेगा वो आपका केमिकल डिले कहलाएगा। दोनों मिला के क्या कहलाएगा, इग्निशन डिले कहलाएगा। ये जो डिले चल रहा है, इस डिले तक कोई भी बर्निंग नहीं हुई है, कोई भी एक्सेसिव प्रेशर जनरेट नहीं हुआ है। तो अगर आप यहां से ग्राफ बनाओगे तो यहां से लेकर ग्राफ आपका सेम ही फॉलो होगा जब तक इग्निशन डिले चलेगा। This is the first phase, ये पहला फेज आपका यहां पर कहलाता है। इसके बाद आपने क्या करा, First set of fuel particle हो गया, इग्निशन डिले हुआ। अच्छा, ये इग्निशन डिले के टाइम पर ये यहाँ पर बैठा तो रहेगा नहीं, ये तो मोशन कर रहा है ना, यहाँ पर कहीं पर फ्यूल पार्टिकल आ चुका होगा और इतनी देर में second set of fuel particle भी आ चुका होगा। आ चुका होगा कि नहीं आ चुका होगा? First set of fuel particle आ चुका है, उसने अपना इग्निशन डिले वाला टाइम पीरियड कंप्लीट कर लिया है, second set of fuel particle भी अंदर आ चुका है सिलेंडर के। अब जैसे ही first set of fuel particle burn होगा, वो एनर्जी किसको मिलेगी? Second set of fuel particle को। तो second set of fuel particle वो एनर्जी को लेके इमीडिएटली अपने ऑटो इग्निशन टेम्परेचर पर पहुंचेगा और बर्न हो जाएगा। इससे क्या होगा? इससे क्या होगा? Immense amount of energy generate होगी, immense amount of energy generate होगी और यहां पर आपको एक्सेसिव प्रेशर में इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा। अब जैसे ही ये प्रेशर में इंक्रीमेंट होगा तो यहां पर आपको क्या देखने को मिलेगा? कंबशन का प्रोसेस। कंबशन का प्रोसेस देखने को मिला कि नहीं मिला? देखो first set of fuel particle यहां पहुंच चुका है और अभी सिर्फ सेकंड आया, थर्ड वाला नहीं आया। तो जैसे ही first set of fuel particle आपका बर्न हुआ यहां पर, जैसे बेटा ये बर्न हुआ, इसने चारों तरफ हीट को जनरेट करा। इसने क्या करा? चारों तरफ बेटा हीट को जनरेट करा। जैसे ही हीट को जनरेट करा, second set of fuel particle को एयर ने तो एनर्जी दी, second set of fuel particle को एयर ने तो एनर्जी दी, मगर एयर के साथ साथ क्या हुआ? एयर के साथ साथ क्या हुआ? जो first set of fuel particle की एनर्जी थी वो भी मिल गई उसको। तो बहुत तुरंत से तेजी से ऑटो इग्निशन पर पहुंचा और 170 से लेकर 178 तक second set of fuel particle आपका बर्न होगा। तो यहां पर 178 डिग्री के आसपास आपको देखने को मिलेगा और इसको हम लोग बोलते हैं अनकंट्रोल्ड कंबशन। क्या बोलते हैं? Uncontrolled combustion. अनकंट्रोल्ड कंबशन क्या कहलाएगा? अनकंट्रोल्ड कंबशन, क्योंकि second set of fuel particle का जरना जर, जलना अब हमारे हाथ में नहीं है, अब हम इसको नहीं संभाल सकते। Second set of fuel particle भी जल, जल गया, ठीक है। अब जो third set of fuel particle है उसके लिए चांदी ही चांदी है। क्यों? पहला सेट ऑफ फ्यूल पार्टिकल जल गया, second set of fuel particle जब जला, immense amount of, tremendous amount of energy generate हुई, एक्सेसिव प्रेशर राइज हुआ। अब जो third set of fuel particle है ना, आएगा जलेगा, आएगा जलेगा, आएगा जलेगा। क्यों? क्योंकि अब सिलेंडर के अंदर ऑलरेडी टेम्परेचर बहुत हाई है, ठीक है। तो third set of fuel particle जो आ रहा है, अब इसका आना हमारे कंट्रोल में है। हम ज्यादा फ्यूल डालेंगे तो ज्यादा जलेगा, कम फ्यूल डालेंगे तो कम जलेगा। तो third set of fuel particle को हम कंट्रोल कर सकते हैं, क्यों? इसके बाद अब आपको क्या मिलने वाला है? कंट्रोल्ड कंबशन देखने को मिलने वाला है। सेकंड सेट हमारे हाथ में नहीं था, मगर अब जो है 200 डिग्री तक आपको क्या देखने को मिलता है? 180 से, मतलब 178 से लेकर 200 डिग्री तक आपको यहाँ पर कंट्रोल्ड कंबशन देखने को मिलेगा। तो फेजेस समझो बेटा, पहले आपको क्या मिला? इग्निशन डिले, फिर क्या मिला? अनकंट्रोल्ड कंबशन, फिर आपको क्या मिला? कंट्रोल्ड कंबशन। अभी सब लिख के दे दूंगी, टेंशन नहीं लेने का। इसके बाद क्या होगा? ऑलमोस्ट सारा कंबशन आपका कंप्लीट हो चुका होगा, बचा हुआ पाँच दस परसेंट फ्यूल जो है वो एक्सपेंशन में जल जाएगा। तो आपको यहाँ पर आफ्टर बर्निंग दो सौ, ये दो सौ डिग्री के आसपास मिलता है, और फिर दो सौ चार डिग्री तक आपको क्या देखने को मिलेगा? आफ्टर बर्निंग का प्रोसेस देखने को मिलेगा। तो आफ्टर बर्निंग तो सब में सेम ही होगा, ठीक है, आफ्टर बर्निंग तो सब में सेम ही होने वाला, आफ्टर बर्निंग, ठीक है जी। तो ये पूरे कितने फेजेस हो गए? पहला फेज हो गया इग्निशन डिले, क्यों हुआ मैम? फ्यूल आया बीस डिग्री से दो सौ दस डिग्री पहुंचा, फिजिकल डिले, फिर वो जलने में समय लेगा, केमिकल डिले, दोनों को मिला के क्या मिला? इग्निशन डिले। तो सबसे पहले मैम इग्निशन डिले मिला, फिर जैसे ही first set of fuel particle जला उतनी देर में second set of fuel particle आ चुका था, थर्ड नहीं आया था, सिर्फ सेकंड आया था। तो जैसे ही first set of fuel particle ने एनर्जी बनाई, उसको second set of fuel particle ने एब्जॉर्ब कर लिया। जैसे ही एब्जॉर्ब करा तो खूब तेजी से जला, uncontrollable immense amount of energy generate हुई, तो उसको हमने बोला अनकंट्रोल्ड कंबशन। अब जो third set of fuel particle है वो कैसा है, उसके लिए सब कुछ एकदम फेवरेबल कंडीशंस बनी हुई हैं, एक्सेसिव हाई टेम्परेचर आएगा जलेगा, आएगा जलेगा, तो third set of fuel particle को हम कंट्रोल कर सकते हैं। ज्यादा फ्यूल डाल दो ज्यादा जल जाएगा, कम फ्यूल डाल दो कम जलेगा। तो उसको हमने क्या बोला? कंट्रोल्ड कंबशन। उसके बाद एक्सपेंशन का समय आ गया, आफ्टर बर्निंग हो गई। आफ्टर बर्निंग मतलब एक्सपेंशन के टाइम पर पाँच दस परसेंट जो फ्यूल बच गया वो सब जल जला गया, एक्सपेंशन मतलब पावर स्ट्रोक मिल गया, कहानी खत्म, साइकिल खत्म, कंबशन खत्म। आई बात समझ में? जल्दी से बताइए, जल्दी से मुझे बताइए, क्या आपको यहाँ पर देखो यही बना के दिया है, कितना प्यारा डायग्राम बना के दिया है, देखो वो तो मैंने समझा दिया, अब लिखने वाला काम में क्यों समय खराब करना, खुद ही से समझ लो। पहला सेट ऑफ फ्यूल पार्टिकल देखो बर्निंग होगी, यहां से लेकर यहां तक आपको क्या मिलेगा? फिजिकल डिले पहले मिला, फिर फ्यूल जलेगा तो केमिकल डिले मिला, ठीक है। इसके पास कोई केमिकल डिले नहीं होगा, ये तुरंत जलेगा क्योंकि इसको energy first set of fuel particle से मिल जाएगी। ऑटो इग्निशन पर पहुंचा, बर्निंग होगी, ठीक है। ये मैंने क्या बना दिया है, पूरा स्प्रे का डिजाइन बना दिया है, स्प्रे टिप पेनिट्रेशन लेंथ हो गई और ये ड्रॉपलेट्स हो गए, टर्बुलेंस हो गया, सारी चीजें यहाँ पर लिख दी हैं, ठीक है। When fuel enter into the cylinder it in the form of mist, its velocity will be very high. High momentum high velocity की वजह से फ्यूल जो है वो एयर को पेनिट्रेट करता हुआ आगे जाएगा और टेम्परेचर जो है बढ़ेगा, ऑटो इग्निशन टेम्परेचर के ऊपर पहुंचेगा। When penetration mist particle receive heat from the high temperature air gets converted into gaseous phase. Fuel के जो पार्टिकल्स हैं एयर से हीट लेंगे, टेम्परेचर लेंगे, गैसियस फेज में चेंज करेंगे, फर्दर हीट रिसीव करेंगे और यहाँ पर क्या होने वाला है, बर्निंग होगी। Up to auto ignition temperature पर जब वो पहुंच जाएगा, its time period between the injection and reaching auto ignition temperature is called physical delay. ध्यान से देख लो, जो काम की बातें हैं उसको हाईलाइट कर दे रही हूं। मैंने क्या बोला, टाइम पीरियड, टाइम पीरियड कहां से कहां तक का, बिटवीन इंजेक्शन, जब आपने फ्यूल इंजेक्शन करा और जब ऑटो इग्निशन तक टेम्परेचर पहुंचा, physical delay. After reaching auto ignition temperature of the fuel particle start burning and release enormous amount of heat. The time period between reaching auto ignition, मतलब ऑटो इग्निशन पर पहुंचने के बाद एंड रिलीजिंग हीट, जब तक वो मतलब हीट ना रिलीज कर दे उसको क्या बोला, केमिकल डिले बोला। Physical delay and chemical delay को कंबाइन करोगे तो इग्निशन डिले मिलेगा। जो पढ़ाया है वही लिखवाया है, ठीक है। बहुत एनर्जी डाली है आज मैंने इसको इजी बनाने में। अनकंट्रोल्ड कंबशन क्या है भैया, जब हीट रिलीज होगी फर्स्ट सेट ऑफ पार्टिकल से, हमने देखा increase in temperature of air inside the cylinder, first set of fuel particle भी अब जल रहे हैं, एयर का टेम्परेचर भी बढ़ेगा एंड हीट जो है वो second set of fuel particle भी एब्जॉर्ब करेगा जो ऑलरेडी सिलेंडर के अंदर प्रेजेंट है, present inside the cylinder, and all this fuel particle particle reach auto ignition temperature instantly, जिसकी वजह से क्या होगा, second set of fuel particle तुरंत इंस्टेंटली ऑटो इग्निशन टेम्परेचर पर पहुंचेंगे and all these fuel particle burn instantly and releasing tremendous amount of energy. This combustion of second set of fuel particle is sudden, sudden होगा, अनकंट्रोल्ड होगा, जिसे हम अनकंट्रोल्ड कंबशन बोलने वाले हैं। फिर क्या होगा, थर्ड बैच पार्टिकल का आएगा सिलेंडर के अंदर, वो इनकाउंटर करेंगे वेरी हाई टेम्परेचर, तुरंत तुरंत उनको हाई टेम्परेचर मिलेगा तो तुरंत तुरंत वो जलेंगे और ये हमारा क्या कहलाएगा, कंट्रोल्ड। आफ्टर बर्निंग क्या है, लेफ्ट ओवर पार्टिकल बर्न होंगे और कंबशन फेज आपका क्या होगा, कंप्लीट हो जाएगा। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, अनकंट्रोल्ड कंबशन बोलते हैं, ठीक है। अब देखो पूरा प्रोसेस तो आपको समझ आ गया CI engine में कैसे कंबशन होता है। बहुत बार बहुत सारे क्वेश्चंस आए, एक बार आज जाके आप पीवाईक्यू जरूर देखना, देन यू विल रियलाइज कि क्या कंटेंट है और क्या पीवाईक्यू है, सारे काउंटर कर दोगे। आज जितने भी बच्चे बैठ के ये सेशन पिछले दो घंटे से सुन रहे हैं, गारंटी है कंबशन नॉकिंग से कोई क्वेश्चन नहीं छुटने वाला, सारे करके आओगे आप, ठीक है। नॉकिंग इन CI engine की अगर हम बात करें, नॉकिंग कैसे होती है, देखो बहुत ही सिंपल भाषा में आपको नॉकिंग समझाती हूँ। अगर एयर का टेम्परेचर कम हुआ तो आप मुझे बताओ first set of fuel particle का जो इग्निशन डिले है वो बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा? जल्दी से मुझे बस इतना सोच के बता दो। अगर यहाँ पर मान लो एयर का टेम्परेचर कम है, अगर एयर का टेम्परेचर, क्योंकि एयर ही महानता का प्रतीक है, एयर ही करता धरता है, एयर के पास हीट होगी, टेम्परेचर होगा तो ही फ्यूल ऑटो इग्निशन तक पहुंच पाएगा। अगर एयर कमजोर पड़ गई तो फ्यूल भी जलने वाला नहीं है, क्योंकि यहाँ कोई सहायक नहीं है, कोई स्पार्क प्लग नहीं है, फ्यूल को खुद जलना है। सहायक कौन है? एयर है। अगर एयर ही ठंडी पड़ गई तो फ्यूल को कौन जलाएगा? सोचो, फ्यूल को कौन जलाएगा? आ रही बात समझ में? तो अगर एयर का टेम्परेचर कम पड़ गया तो क्या आप मानते हो कि ऑटो यहाँ पर जो इग्निशन डिले है वो बढ़ जाएगा?
क्या मानते हो जो इग्निशन डिले है वो आपका बढ़ जाएगा? बढ़ जाएगा, क्योंकि भाई अगर एयर का टेम्परेचर ही कम पड़ गया तो हीट का ट्रांसफर कम होगा, तो एयर जो फ्यूल आ रहा है जिसको ऑटो इग्निशन पर पहुँचना है वो पहुँचने में ही टाइम लगा देगा। अब फ्यूल कोई रुका बैठा तो है नहीं। अब आपका कहना है कि मैम अगर ऐसा होगा तो देखो जरा क्या होने वाला है, देखो जरा क्या होने वाला है। First set of fuel particle जो है जल ही नहीं रहा है, जल ही नहीं रहा है, जल ही नहीं रहा है, नीचे आता जा रहा है। आपको ऐसा नहीं लग रहा है इस डिले के चक्कर में तीसरा पार्टी, तीसरा सेट ऑफ फ्यूल पार्टिकल भी अंदर आ जाएगा? अरे भाई first set of fuel particle को टाइम पर जलना है, तब वो जाके second set of fuel particle को जला पाएगा। जब second set of fuel particle जल जाएगा तब third set of fuel particle की एंट्री होगी। Third set of fuel particle कब आ रहा है? जब सेकंड वाला जल रहा है। पहले ने अगर लेट कर दिया तो पहले और नीचे आ गया, तो ऊपर से दूसरा सेट ऑफ फ्यूल पार्टिकल चला आ रहा है, तीसरा भी आ गया, गड़बड़ा गया मामला, मामला गड़बड़ा गया कि नहीं गड़बड़ा गया? अब क्या हो रहा है कि first set of fuel particle जला नहीं है ससुरा, और यहाँ पर सेकंड और third set of fuel particle दोनों आके बैठ गए। क्यों नहीं जल पाया? एयर की तकनीकी खराबी की वजह से, ठीक है ना, कहते हैं ना प्लेन में तकनीकी खराबी की वजह से डिले कर दिया है। तो एयर का टेम्परेचर उतना हाई नहीं पहुँच पाने की वजह से first set of fuel particle और डिले कर देगा, इग्निशन डिले बढ़ गया, फिजिकल डिले बढ़ गया, केमिकल डिले तो वही रहेगा, फिजिकल डिले ही आपका बढ़ने वाला है, जिसकी वजह से सेकंड भी आ जाएँगे और थर्ड वाले भी पिक्चर में आ जाएँगे। अब आप खुद सोच के देखो, अब आप खुद सोच के देखो, अभी तक तो वादा क्या था, वादा क्या था? First set of fuel particle क्या करेगा? Second set of fuel particle को जलाएगा। वादा तो यही था, वादा तो यही था। अब first set of fuel particle second और थर्ड दोनों को जलाएगा। आपको ऐसा नहीं लग रहा कि मैम बहुत ज्यादा फ्यूल एक साथ जल जाएगा फिर तो? अभी तो मैम वादा तो ये करा था कि फर्स्ट वाला सेकंड को जलाएगा, फिर उसके बाद थर्ड आएगा, मगर अब क्या होने वाला है, ये डिले होने की वजह से भाई साहब भयंकर भयंकर कंबशन होगा, क्योंकि इससे जो हीट मिलेगी उससे थर्ड वाला भी झमाझम जलेगा और सेकंड वाला भी झमाझम जलेगा और दोनों साथ में जलेंगे, दोनों साथ में जलेंगे। ऐसा नहीं लग रहा दो फ्लेम फ्रंट्स जल गई साथ में, जैसे एसआई में पढ़ा था, एक्सेसिव एनर्जी जनरेशन। एक सेट ऑफ फ्यूल पार्टिकल को जलाने की बात हुई थी, धोखा हुआ, दो जल गए, दो जलेंगे, एक्सेसिव एनर्जी बनेगी, tremendous amount of energy generate होगी, वो एनर्जी पिस्टन पर एक इंपैक्ट क्रिएट करेगी, इसी फिनोमिना को नॉकिंग बोलेंगे। कुछ है ही नहीं, सिर्फ समझना है, जो लिखा है वो भी मकसद का नहीं है, अगर समझ आ गया है तो।
पहले एक के जलने की बात थी, पहला सेट आएगा, उसकी एनर्जी दूसरे को मिलेगी, दूसरा जलेगा, प्रेशर टेम्परेचर बढ़ेगा, फिर तीसरे को हम कंट्रोल करेंगे। क्या हुआ? पहले ने डिले कर दिया, लेट कर दिया, दूसरा भी आ गया, तीसरा भी आ गया। अब जब पहला जला तो वो पार्शियलिटी थोड़ी ना करेगा कि नहीं नहीं मेरा तो बातचीत दो वाले से हुआ था, second set of fuel particle से हुआ था, हम तो third set of fuel particle को एनर्जी नहीं देंगे, ऐसा तो नहीं करेगा। वो तो सिंपल कहेगा कि भाई एनर्जी दे रहे हैं, जिसको लेना ले लो, ज्ञान बट रहा है, जिसको लेना हो ले लो, है कि नहीं? तो सेकंड वाला भी ले लेगा, थर्ड वाला भी ले लेगा एनर्जी, दोनों एक साथ जलेंगे। जब एक साथ जलेंगे तो एक्सेसिव डबल एनर्जी जनरेट होगी। अगर डबल एनर्जी जनरेट हो रही है तो एक्सेसिव इंपैक्ट आपको पिस्टन के ऊपर देखने को मिलेगा। देखो नॉर्मल कंडीशन में अगर आप देखोगे एयर 300 पर है और यहां पर ये क्या है 20 डिग्री पर है, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर एयर का टेम्परेचर 250 हो गया तो हीट ट्रांसफर क्या हो जाएगा, एक एबनॉर्मल हो जाएगा। ये 300 250 रट मत लेना, एग्जाम्पल लिए हैं चचा, एग्जाम्पल लिए हैं कि एयर का टेम्परेचर घटा तो हीट ट्रांसफर भी घट जाएगा, हीट ट्रांसफर घट गया तो ज्यादा टाइम लगेगा हीट के ट्रांसफर में, जिससे सेकंड और third set of fuel particle अंदर आ जाएंगे। ठीक है, तो यही लिखा है ड्यू टू सम एबनॉर्मेलिटी, अगर कुछ एबनॉर्मल हुआ इन द engine, engine के अंदर, if there is some delay in the combustion of first set of fuel particle, अगर जरा सा भी first set of fuel particle में डिले हुआ, then extra fuel from the third packet enter into the cylinder, then extra fuel आ जाएगा third packet, and this extra fuel and fuel from the second packet burn together, एक साथ जलेंगे भैया जी, एक साथ जलेंगे, एक साथ जलेंगे। This burning release extra energy as compare to normal combustion. Normal combustion के कंपैरिजन में ये एक्स्ट्रा एनर्जी जनरेट करने वाले हैं। ठीक है, this extra energy produces, produces strong pressure waves inside the cylinder and this phenomena is known as knocking in CI engine. खत्म हो गई बात, क्लियर हो गया? जल्दी से मुझे बताइए, जल्दी से मुझे बताइए, सीसी बनाइए, सीसी बनाइए, सीसी बनाइए और बताइए कि आपको knocking and combustion SI engine का, knocking and combustion CI engine का दोनों चमक गया। उसके बाद तो आप खुद ही हीरो हो, अभी तो कॉजेज मैं दिखाऊंगी तो आप खुद ही आंसर कर दोगे, कोई टेंशन ही नहीं मुझे। यस मैम, ऑल क्लियर, क्या ही बात है। आंसर करिए जल्दी से। गजब गजब गजब, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। ठीक है, आप देखो जरा सोचो, ऐसे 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 नॉर्मल नॉर्मल बातें करते हैं। यहां पर हमें क्या चाहिए, एयर का टेम्परेचर ज्यादा चाहिए। मैम एयर का टेम्परेचर में अगर लोचा हुआ तो समस्या है, मतलब आफ्टर कंप्रेशन टेम्परेचर मैम अगर खूब होगा ना तब तो एकदम एश्योरिटी है कि नॉकिंग नहीं होगी।
है कि नहीं? अब आप मुझे बताओ, अगर कंप्रेशन रेशियो बढ़ा दूं, अगर कंप्रेशन रेशियो बढ़ा दूं तो आफ्टर कंप्रेशन प्रेशर टेम्परेचर बढ़ जाएगा। अगर एयर का प्रेशर टेम्परेचर बढ़ गया तो आप मुझे बताओ नॉकिंग टेंडेंसी इंक्रीज होगी कि डिक्रीज होगी? एसआई में जो पढ़ा है उसको फील करते हुए सीआई का मजा लीजिए। एसआई में क्या था, ऑटो इग्निशन पर नहीं जाना चाहिए, यहां पर जाना चाहिए, वहां नहीं जाना चाहिए, यहां पर जाना चाहिए। तो आप खुद मुझे सोच के बताओ, अगर मैं CI engine का कंप्रेशन रेशियो बढ़ा दूं तो नॉकिंग टेंडेंसी इंक्रीज होगी कि डिक्रीज होगी? नॉकिंग टेंडेंसी इंक्रीज होगी कि डिक्रीज होगी? सोचो, सब क्लियर? बहुत ही बढ़िया, डिक्रीज होगी, बहुत ही बढ़िया। तो कंप्रेशन रेशियो बढ़ाने पर नॉकिंग टेंडेंसी डिक्रीज होगी, क्योंकि मैम एयर का टेम्परेचर काफी हाई होगा तो इतनी नॉकिंग के चांसेस नहीं है। इनलेट टेम्परेचर बढ़ा दूं तो एग्जिट टेम्परेचर बढ़ जाएगा, नॉकिंग डिक्रीज होगी। इनलेट प्रेशर बढ़ा दूं तो एग्जिट प्रेशर बढ़ जाएगा, नॉकिंग डिक्रीज होगी। आ रही है बात समझ में कि नहीं आ रही है? लोड बढ़ा दूं तो टेम्परेचर बढ़ जाएगा, नॉकिंग नहीं होगी। समझ पा रहे हो? अगर मैं एडवांस स्पार्किंग कर दूं तो बताओ नॉकिंग होगी कि नहीं होगी? नहीं, डिग्री वगैरह कुछ याद नहीं रखना है। नॉकिंग फिनोमिना और कितने फेज में हो रहा है, जैसे कि उसमें लिखवाया प्रिपरेटरी फेज, ठीक है, फ्लेम प्रोपेगेशन, आफ्टर बर्निंग। इसमें क्या लिखवाया? Ignition delay, uncontrolled, controlled, after burning, ठीक है। आप मुझे बताओ अगर मैं एडवांस स्पार्किंग करा दूं, चलो दिखाती हूँ, एक एक करके सारे दिखाती हूँ, ठीक है, फिर खत्म हो जाएगी बात। सबसे पहले बात करते हैं कंप्रेशन रेशियो। मैंने आपको बताया था पेट्रोल में आठ से दस और डीजल में सोलह से बीस, तो क्यों ज्यादा रखा? कंप्रेशन रेशियो बढ़ा, प्रेशर बढ़ा, प्रेशर बढ़ा, टेम्परेचर बढ़ा, more more heat transfer to the first packet of fuel, burn quickly, third packet will enter after unburned uncontrolled combustion and tendency of the knocking will reduce. सीधी सी बात है, कंप्रेशन रेशियो बढ़ाओगे, एयर का टेम्परेचर ठीक ठाक बढ़िया मस्त होगा, नॉकिंग नहीं होगी। दूसरी चीज क्या बताई, इनलेट टेम्परेचर। इनलेट टेम्परेचर बढ़ाया तो एग्जिट टेम्परेचर बढ़ जाएगा। एग्जिट मतलब कंप्रेशन के बाद एयर का टेम्परेचर एकदम चकाचक मस्त है, तो मोर हीट का ट्रांसफर होगा, टेंडेंसी रिड्यूस हो जाएगी नॉकिंग की। उल्टा आ रहा है उससे कंपेयर कराते जाना, ठीक है, अलग अलग नहीं पढ़ना है। एसआई को सीआई से कंपेयर कराओ, वहां कंप्रेशन बढ़ाया नॉकिंग हुई थी, यहां बढ़ाया नहीं हुई, वहां इनलेट प्रेशर बढ़ाया नॉकिंग हुई थी, यहां बढ़ाया नहीं हुई, वहां इनलेट प्रेशर बढ़ाया टेम्परेचर के साथ साथ नॉकिंग हुई थी, यहाँ नहीं हो रही है क्योंकि यहाँ टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट है। लोड बढ़ाओगे तो सिलेंडर का टेम्परेचर बढ़ेगा, नॉकिंग टेंडेंसी डिक्रीज हो जाएगी। लोड बढ़ेगा तो टेंडेंसी डिक्रीज होगी, कंप्रेशन रेशियो बढ़ता है, ठीक है, ये कट ऑफ रेशियो के बारे में बेसिकली लिखा है। लोड बढ़ेगा तो नॉकिंग टेंडेंसी डिक्रीज होगी। ये सेम सेम लाइनें लिख गई हैं, अवॉइड कर देना, ठीक है, टाइपिंग एरर है। चलो आगे चलते हैं, स्पीड बढ़ाते हैं। अगर आपने स्पीड बढ़ा दी तो फ्यूल इंजेक्टर टाइम भी तो कम हो जाएगा, साइकिल जल्दी जल्दी कंप्लीट होगी, पिस्टन फटाफट फटाफट रेसिप्रोकेटिंग मोशन करेगा। अगर पिस्टन तेजी से रेसिप्रोकेटिंग मोशन कर रहा है, एक साइकिल जल्दी जल्दी कंप्लीट हो रही है, तो फ्यूल इंजेक्टर बार बार जल्दी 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 खुलेगा, फ्यूल देगा, जल्दी जल्दी खुलेगा, फ्यूल देगा। तो यहां पर देखो इंक्रीजिंग दी स्पीड का मतलब है आरपीएम बढ़ा, फ्यूल इंजेक्शन टाइम बढ़ गया, मोर फ्यूल विल एंटर, मतलब जल्दी जल्दी फ्यूल इंजेक्टर ओपन होगा, फ्यूल इंजेक्टर टाइम जो है वो डिक्रीज हो गया, ठीक है, डिक्रीज हो गया ना कि इंक्रीज हो गया। तो नॉकिंग टेंडेंसी क्या होगी, इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि ज्यादा फ्यूल की बर्निंग होने वाली है। तो हमेशा ध्यान रखो, यहां पर स्पीड बढ़ाओगे तो नॉकिंग बढ़ जाती है, वहां पर स्पीड बढ़ाई थी तो नॉकिंग घट गई थी। क्यों? क्योंकि ज्यादा फ्यूल यहां पर एंटर करेगा तो more fuel will burn, more energy will release, so it will create a knocking tendency, ठीक है। तो टाइम वगैरह मैंने यहाँ पर लिख दिया है, फिजिकल डिले केमिकल डिले का देख ली होगा, ठीक है। तो ये हमें यहाँ पर चीजें ध्यान रखनी है, ठीक है। वहां हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो आपने देखा कि मैम एकदम ऐसा फील हुआ है कि एकदम ऑपोजिट नेचर है, वहां पर जिन बातों पर नॉकिंग हुई थी यहां पर उन्हीं बातों पर नॉकिंग नहीं हुई, ठीक है ना। अब यहां पर यहां पर लोड बढ़ाओगे तो टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा एयर का, तो नॉकिंग की टेंडेंसी रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है। तो ये पूरा बेटा फिनोमिना था नॉकिंग का, चाहे si engine की बात हो, CI engine की बात हो। अब इतना ज्ञान लेने के बाद I will suggest कल सुबह अर्ली मॉर्निंग उठना और एक घंटा बैठ के, ठीक है, एसआई और CI engine के क्वेश्चंस लगाना। मैं क्वेश्चन कब कराऊंगी, 18 तारीख से पीवाईक्यू सीरीज लेके आ रही हूँ, उसमें मैं सारे क्वेश्चंस बनवाऊंगी, ठीक है, एफएम के भी, बेसिक थर्मो के भी, और सब कुछ कराऊंगी, ठीक है। Fuel injector and MP, MPFI is a type of fuel injection system, ठीक है, बताऊंगी। फ्यूल इंजेक्टर तो एक छोटा सा डिवाइस है, फ्यूल इंजेक्शन पूरा एक सिस्टम होता है, जो बनाया ना फ्यूल इंजेक्शन एक पूरा सिस्टम है, और फ्यूल इंजेक्टर तो एक छोटा सा डिवाइस है जो एकदम सिलेंडर के पास जो लगा है वो सिर्फ फ्यूल इंजेक्टर है, उसके साथ तो पूरा पाइप सिस्टम है, पंप लगा हुआ है, फ्यूल टैंक कनेक्टेड है, फिल्टर्स कनेक्टेड है, तो वो पूरा इंजेक्शन सिस्टम कहलाता है, ठीक है। डिस्कस करेंगे। तो अभी अभी अगर आपको कोई दिक्कत परेशानी आए या कोई क्वेश्चन आप सॉल्व करो आपसे सॉल्व ना हो तो आप मेरे से यहाँ पर पूछ लेना, लामिया मैम पीडब्ल्यू पर, ठीक है। मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, यहाँ पर मैं एक्टिव रहती हूँ। इसी के साथ नोट्स वगैरह आपको पीडब्ल्यू ऐप पर मिल जाएंगे, यहाँ पर भी मैं कोशिश करूंगी लिंक प्रोवाइड करा दूँ तो आप वहाँ से डाउनलोड कर पाओगे, ठीक है। तो आज के सेशन में इतना ही रखते हैं। थैंक यू वेरी मच. मिलूंगी आपसे कल शाम सात बजे विद अ न्यू चैप्टर, और शायद मैं आपको फ्यूल सिखाने वाली हूँ, ठीक है।
कब है आपकी? हाँ मैं बता देती हूँ, कल होगी सेवन पी एम पर, अभी डेली चलेगी फोर्टीन ऑफ सितंबर पर, सितंबर तक, ठीक है। तो seven P M to nine P M tomorrow you will get my class, ठीक है। So thank you very much, good bye, take care.